Hello friends, welcome to Scoreshala, myself Nalada Sharma. आज आपके लिए लेके आए हम पार्ट वन वन शॉट का। पार्ट वन के अंदर अपन ने दो चैप्टर्स को उठाया है। पहला चैप्टर है arithmetic progression, दूसरा चैप्टर है coordinate geometry. बात करें बेसिक की, arithmetic progression होता क्या है? तो arithmetic progression होता क्या है कि एक सीक्वेंस होती है जिनके बीच में जो उनका डिफरेंस है वो सेम रहता है। एग्जाम्पल उठाते हैं थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व फिफ्टीन, आगे की तरफ बढ़ रहे हैं अगर अपन, तो जो कॉमन डिफरेंस है इनका, मतलब थ्री और सिक्स के बीच में जो गैप है वो है प्लस थ्री का। सिमिलरली सिक्स से आगे बढ़े अपन नाइन की तरफ तो वापस से प्लस थ्री का गैप आता है। ऐसे ही सो ऑन, अगर सीरीज के अंदर हर एक टर्म के बीच में सेम डिफरेंस आ रहा है तो वो एपी कहलाता है। ये चीज ध्यान रखनी है फर्स्ट पे। तो बेसिक में आगे एपी की बात कर ली अपन ने, आगे बढ़ते हैं और फॉर्मूलाज की बात करते हैं। तो सबसे पहला फॉर्मूला आता है अपना ए एन वाला। A N is equal to A plus N minus one into D. We can write here A और ए वन, क्योंकि दोनों का मतलब एक ही है कि वो फर्स्ट टर्म है। जैसे इमेजिन करते हैं अपने पास में सीरीज है थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व की, तो इसमें ए वन या फिर ए क्या हो गया, थ्री के बराबर हो गया, तो आप यहाँ पे उसकी वैल्यू पुट कर दोगे। अब जैसे इमेजिन करते हैं कि मुझे यहाँ से आपको one two three four five fifth term निकालनी, हमें पता है फिफ्टीन, वेरीफाई करके देखते हैं एक बार। तो अब क्या करते हैं, एन की जगह अपन फिफ्टीन पुट करेंगे। एन का मतलब क्या है, नंबर ऑफ टर्म जो निकालनी है आपको। तो एन की जगह आपने फाइव पुट किया क्योंकि आपको फिफ्थ टर्म निकालनी है। तो एन की जगह जब आपने फाइव पुट किया, ए की वैल्यू आपको पता है थ्री के बराबर है, आपने यहाँ पे थ्री पुट किया, यहाँ पे आगे एन की जगह फाइव, फाइव माइनस वन पुट होगा क्योंकि माइनस वन तो फॉर्मूले में ही है, इंटू डी, डी कितना था, थ्री सिक्स नाइन की सीरीज थी, मतलब डी हो गया अपना थ्री के बराबर। यहाँ पे हमने थ्री पुट कर दिया। तो ए फाइव की वैल्यू क्या आती नजर आ रही है हमें, फोर फोर इंटू थ्री, तो फोर इंटू थ्री हो जाता है अपना ट्वेल्व के बराबर, ट्वेल्व के बराबर। Three plus twelve is fifteen, three plus twelve is fifteen. Check करते हैं हमारा ए फाइव फिफ्टीन के बराबर आया, बिल्कुल आया। मतलब क्या है, ये सीरीज जो है वो वेरीफाइड हो चुकी है और सही है। अब जब भी आपसे पूछा जाए कि अगर एक एपी एपी है कि नहीं है, एक सीरीज एपी है कि नहीं है, तो क्या करना है, डी निकालना है। डी कैसे निकालते हैं, डी को निकालने का तरीका है आसान सा, A two minus A one कर देते हैं। इस केस में देखो ए टू क्या है, सिक्स है, ए वन क्या है, थ्री है, सिक्स माइनस थ्री करके देखा थ्री आ रहा है, चलो ठीक है। अब क्या करें, आगे वाले सीरीज का भी चेक कर लो कि भाई A four minus A three करते हैं, डी सेम आता है तो मतलब एपी है, वरना नहीं है। तो क्या करते हैं इस बार A four minus A three कर लेते हैं। चलो ए फोर क्या है हमारा, ट्वेल्व है, ट्वेल्व माइनस नाइन वापस थ्री के बराबर आ रहा है, इसका मतलब कॉमन डिफरेंस जो डी है वो सेम है, मतलब ये एक arithmetic progression की सीरीज है। बढ़े आगे, अगला फॉर्मूला जिसके बारे में बात होगी वो होगा सम ऑफ टर्म्स, मतलब बेसिकली कितने टर्म्स तक आपको एडिशन चाहिए। जैसे वापस से इमेजिन कर लेते हैं कि मुझे थर्ड टर्म तक सम चाहिए, तो मतलब मैं बोलता हूँ कि मेरा एन रहने वाला है तीन और अपनी सीरीज क्या थी three six nine and so on, तो मतलब इन तीनों का मुझे सम चाहिए। अब थ्री तक तो बहुत आसान है, ये तो मतलब दस डालना है बीस डालना है, तो उसके लिए भी फॉर्मूला काम आता है। यहाँ पे मुझे पहले तीन का सम चाहिए, तो चलो ठीक है, x की जगह डाला मैंने थ्री, इस फॉर्मूले में आपको n डालना है, n की जगह आपने डाला थ्री, ए वन या फिर आप a बोलो, दोनों इस केस में सेम है। A क्या है इसमें थ्री है, तो थ्री डाल दिया, plus a n, a n का मतलब है द लास्ट टर्म. इस केस में अपन इमेजिन करते हैं कि हमारी लास्ट टर्म तो नाइन ही है, तो नाइन डाल देते हैं यहाँ पे, बाय टू करते हैं इसके, सॉल्व करते हैं तो हो जाता है S three is equal to three, ये हो गया ट्वेल्व के बराबर, twelve by two is six, यहाँ पे आ गया six, six into three is eighteen, तो एस थ्री आ गया हमारा एटीन के बराबर। अब चेक करते हैं हम कि भाई इनका एडिशन भी एटीन आ रहा है क्या, तो पहले तीन टर्म को ऐड कर लीजिए आप, ये हो गया three plus six plus nine, देखते हैं six plus three is nine, nine plus nine is eighteen, आ रहा है एटीन के बराबर। देखो फॉर्मूला लगाने से भी एटीन ही आ रहा है, तो ठीक है। अब सम को निकालने का एक और फॉर्मूला होता है, थोड़ा लेंथी फॉर्मूला है पर ज्यादा वही फॉर्मूला यूज आता है। फॉर्मूला देखते हैं, S N is equal to N by two, two A, A बोलो या ए वन बोलो, बात सेम है, फर्स्ट टर्म है, प्लस एन माइनस वन मतलब नंबर ऑफ टर्म जो भी अपन को यूज करनी है, माइनस वन इंटू डी जो कि कॉमन डिफरेंस है, उसी को वापस करते हैं हम। हमें पता है कि हमारा एस थ्री जो है एटीन के बराबर है, पर हम वेरीफाई कर लेते हैं, चलो इसको इस फॉर्मूले से भी वेरीफाई कर लेते हैं। तो हमने एन की जगह डाला थ्री, तो ये हो गया S three is equal to three by two into two A. A क्या था, थ्री के बराबर था, क्योंकि सीरीज क्या थी three six nine and so on, तो इसमें ए क्या है हमारा थ्री के बराबर है, टू ए क्या हो जाएगा टू इंटू थ्री मतलब सिक्स के बराबर। यहाँ पे बात करें एन है थ्री के बराबर, एन माइनस वन मतलब थ्री माइनस वन, टू आ गया, यहाँ पे हमने पुट कर दिया टू। बात करें डी की, कॉमन डिफरेंस क्या है, कॉमन डिफरेंस तो हमारा थ्री का ही है, तो यहाँ पे हमने थ्री पुट कर लिया, तो ये क्या हो गया S three is equal to three by two into six plus six, S three is equal to three by two into twelve, six यहाँ पे आ गया, सिक्स थ्री जा वापस से एटीन होता है। तो ये फॉर्मूला अपन ने वापस से वेरीफाई कर लिया कि दोनों में से कोई सा भी फॉर्मूला लगाओ, बट उस वाले फॉर्मूले में बेसिकली इस वाले फॉर्मूले में आपको लास्ट टर्म की जरूरत पड़ती है, इस वाले में आपको लास्ट टर्म के कोई मतलब नहीं है, आपका डायरेक्टली आंसर आ जाता है। बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में दे रखा है कि for the following APs write the first term and the common difference. तो सबसे पहले क्या करना है, आपको फर्स्ट टर्म बतानी है। तो फर्स्ट टर्म तो बड़ा आसान सा है कि भाई ए जो है वो वन बाय थ्री के बराबर है, कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, ए निकल गया। अब डी बताना है, डी कैसे निकलता है, जैसे मैंने बताया डी इज इक्वल टू क्या हो जाता है A two minus A one, डाल दीजिए वैल्यू। ए टू क्या है फाइव बाई थ्री है, ए वन क्या है, वन बाई थ्री है, वो कैसा आ गया, five minus one by three कितना आ गया, फोर बाई थ्री के बराबर आ गया है वो। तो डी की वैल्यू आ रही है आपकी फोर बाई थ्री और डी की वैल्यू फोर बाई थ्री निकल गई है हमें हमारी, और हमने फर्स्ट टर्म बता दिया है जो कि वन बाई थ्री आ रहा है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगले क्वेश्चन में बोला है कि 0.6, 1.7, 2.8 और 3.9 है। वही सेम काम करना है आपको। क्या करना है, फर्स्ट टर्म बतानी है इसकी और कॉमन डिफरेंस निकाल के बताना है। तो फर्स्ट टर्म क्या है इसकी, ए है, और डी क्या हो गया इसका, d is equal to A two minus A one होता है, मतलब 1.7 माइनस 0.6, राइट। क्या आ जाता है आपका 1.1 के बराबर आ जाता है। डी की वैल्यू आ गई हमारी 1.1, ए आ गया हमारा 0.6। क्वेश्चन यहाँ समाप्त हो गया। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगले क्वेश्चन में बोला गया है कि आपकी मिसिंग टर्म्स निकालनी है इसके अंदर। तो मिसिंग टर्म्स आपकी कौन सी अननोन है, आपको ए दे रखा है 5 के बराबर, ए टू आपका अननोन है, ए थ्री आपका अननोन है, एंड आपको ए फोर की वैल्यू दे रखी है। तो हम क्या बोलेंगे, ए फोर हमें दे रखा है। फॉर्मूला याद करते हैं, फॉर्मूला कौन सा है हमारा, A N is equal to A plus N minus one into D. ये फॉर्मूला आपने याद कर लेना है अच्छे से, यूजुअली हर जगह ये काम आ ही जाता है। क्या बोल रहा है फॉर्मूले के हिसाब से कि यहाँ पे वैल्यू ए डालनी है, यहाँ पे एन डालना है और यहाँ पे डी डालना है। हमें पता है कि यहाँ पे जो एन है वो हमें पता है 4 के बराबर है, तो हमने क्या करा, इसकी जगह 4 डाल दिया। ए हमें पता है क्या है, 5 के बराबर है, पुट कर दिया। एन हमें पता है कितने के बराबर है, ये 4 है, तो 4 माइनस वन आ चुका है। और डी जो है हमारा अननोन है, और ए फोर की वैल्यू हमें पता है कितने के बराबर है, 9 इंटू हाफ। मिक्स फ्रैक्शन को नॉर्मल फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लीजिए, क्या हो जाता है, 9 into two is eighteen, eighteen plus one is nineteen by two. यहां से आपका डी कैलकुलेट आराम से हो जाएगा। कैसे हो जाएगा, सॉल्व करेंगे इस इक्वेशन को। इक्वेशन क्या आ रही है, nine by two is equal to five plus का four minus one three into D, right. अब क्या करेंगे, इस 5 को उस तरफ ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, nine by two minus five is equal to three D, okay. Minus का 5 है, इधर थ्री डी है। क्या करोगे आप, यहाँ पे आप ले लोगे एलसीएम, एलसीएम आ जाता है आपका 2 के बराबर, क्या हो जाता है nineteen minus ten, nineteen minus ten is equal to three D. Solve करा इसको तो ये आ गया nine by two is equal to three D, three one जा थ्री एंड थ्री थ्री जा नाइन। डी की वैल्यू कितनी आ रही है, थ्री बाई टू आ रही है। डी की वैल्यू आ गई आपकी थ्री बाई टू। अब हमें पता है ए टू निकालने के लिए क्या करना होता है, हमें ए के अंदर डी को ऐड कर देना होता है डायरेक्टली। ए हमारा कितना दे रखा है, 5 के बराबर, डी आ गया हमारा थ्री बाई टू के बराबर, तो लिख दीजिए A two is equal to five plus three by two सॉल्व किया इसको अपन ने तो ये हो जाएगा एलसीएम के साथ में टू, यहाँ पे टेन प्लस थ्री मतलब थर्टीन हो जाएगा। यहाँ पे कितना आ गया है, थर्टीन आ गया है। बात करें कि ए थ्री भी अननोन है, सेम काम करना है, A three is equal to क्या हो जाएगा, ए टू प्लस डी बोल दो, ए टू प्लस डी बोल दो या फिर ए प्लस टू डी बोल दो, दोनों काम एक ही है, दोनों काम आसानी है। तो ए थ्री क्या हो गया, ए टू कितना है थर्टीन बाई टू और डी कितना है थ्री बाई टू, एलसीएम तो सेम है तो ये कितना हो गया सिक्सटीन बाई टू के बराबर हो गया। तो हमारा ए टू आ गया है थर्टीन बाई टू और ए थ्री आ गया हमारा सिक्सटीन बाई टू के बराबर। ठीक है, तो एक कट के हो जाता है एट के बराबर, आप चाहो तो यहाँ पे एट लिख दीजिए। अब चेक करने के लिए अपन ए फोर भी निकाल लेते हैं। ए फोर क्या हो जाएगा बेसिकली, ए थ्री के अंदर अगर अपन डी ऐड कर देंगे तो ए फोर निकल जाएगा। ए थ्री कितना है sixteen by two plus three by two give us nineteen by two. तो जब इस मिक्स फ्रैक्शन को नॉर्मल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं तो ये नाइनटीन बाई टू के बराबर ही आता है। तो इससे हमारा क्वेश्चन भी वेरीफाइड हो गया है। बिना टाइम स्पेस किए अगले वाले टाइप पे चलते हैं। इसके अगले वाले में क्या है, इस बार ए अननोन है, ए टू दे रखा है और A three unknown, A four unknown, A five unknown और ए सिक्स दे रखा है। तो सबसे पहले तो A unknown, A three unknown, A four unknown, A five unknown, A two दे रखा है एंड ए सिक्स दे रखा है आपको। वही फॉर्मूला याद करो, कौन सा formula, A N is equal to A plus N minus one into D. ये फॉर्मूला तो अच्छे से याद हो ही जाना चाहिए, बहुत बार काम आएगा ये क्वेश्चन में। तो बात करते हैं ए टू की। तो अगर एन की जगह मैं टू पुट करता हूँ तो क्या हो जाता है, A two is equal to A जो कि अननोन है हमारा प्लस एन माइनस वन, मतलब एन की वैल्यू है हमारी यहाँ पे देखो टू है, तो यहाँ पे टू माइनस वन कितना आ जाएगा वन के बराबर, वन इंटू डी, डी भी हमारा जो है वो अननोन है। तो ए टू कितना है थर्टी एट के बराबर है, तो इधर लिख देते थर्टी एट, क्या हो जाता है thirty eight is equal to A plus D. ये आपकी आ गई फर्स्ट इक्वेशन, क्या आ गई आपकी, आ गई फर्स्ट इक्वेशन। चलते हैं दूसरी इक्वेशन निकालने के लिए। यहाँ पे है ए सिक्स, इनकी वैल्यू क्या है सिक्स है, यहाँ पे पुट करेंगे अपन सिक्स तो क्या हो जाएगा A six is equal to A जो कि अननोन है हमारे लिए, A plus N minus one, N की वैल्यू सिक्स है, six minus one give us five, तो यहाँ पे आ गया five into D. A six की वैल्यू पुट करते हैं कितनी आती है, माइनस ट्वेंटी टू आती है, तो minus twenty two is equal to A plus five D. ये हो गई हमारी इक्वेशन टू। अब क्या करें, इक्वेशन टू को इक्वेशन वन से सब्ट्रैक्ट करा लीजिए। इक्वेशन टू को हमने इक्वेशन वन से सब्ट्रैक्ट करा लिया, तो इक्वेशन टू थी हमारी A plus five D is equal to minus twenty two. Equation one थी हमारी A plus D is equal to thirty eight.
साइन चेंज होंगे, नेगेटिव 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 से negative cancel out, five D minus D give us four D, right. तो यहाँ पे आ जाएगा फोर डी और माइनस का ट्वेंटी टू माइनस का थर्टी एट will be minus का सिक्सटी, will be minus का सिक्सटी। क्या किया हमने, माइनस का थर्टी एट माइनस का ट्वेंटी टू। अब ये मत पूछना माइनस कैसे आया, क्योंकि हमने सब्ट्रैक्शन किया है तो साइन चेंज हुआ है। तो माइनस का थर्टी एट माइनस का ट्वेंटी टू गिव अस माइनस का सिक्सटी। डी की वैल्यू क्या आ रही है यहाँ से देखो, d is equal to minus sixty by four, मतलब थर्टी बाय टू, मतलब फिफ्टीन। कितना आ रहा है डी की value, minus fifteen, minus sign तो था ही ना, तो ये आ गया हमारा डी की वैल्यू माइनस फिफ्टीन। डी निकल चुका है हमारा, सारा काम आसान हो चुका है अब हमारा। क्या करते हैं अब, एक चीज आपको हर समय दिमाग में फिट होनी चाहिए कि हमारा जो ए टू होता है वो यहां से जब ऐड करते हैं अपन डी की वैल्यू जब आता है, ए के अंदर जब डी ऐड करते हैं जब वो निकलता है। अगर ए निकालना है मुझे तो या तो आप इक्वेशन में डी की वैल्यू पुट कर दो और सॉल्व कर लो, वरना आसानी से क्या करो, आगे जाते हैं जब डी जो होता है ऐड होता है तो पीछे आएंगे तब क्या हो जाएगा, डी सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। ठीक है, सीरीज के पीछे आने में डी सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। इसको डालो इक्वेशन के अंदर या फिर डायरेक्टली आप सब्ट्रैक्ट कर दीजिए। तो इक्वेशन में डाला तो कितना आ जाता है, thirty eight is equal to A plus D. D की वैल्यू कितनी आई हमारी, माइनस फिफ्टीन, लिख दीजिए माइनस फिफ्टीन। माइनस फिफ्टीन इधर आके हो जाएगा प्लस का फिफ्टीन। तो मैं यही समझा रहा था आपको कि आप डायरेक्टली यहाँ पे प्लस फिफ्टीन भी कर सकते थे, क्योंकि माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाता। सीरीज में पीछे वाले टर्म से आगे वाले टर्म जब भी निकालना होता है तो अपन डी को सब्ट्रैक्ट करवा देते हैं। चलो इसको ऐड किया हमने, थर्टी एट प्लस फिफ्टीन कितना हो जाता है हमारा, फिफ्टी थ्री के बराबर हो जाता है। तो ए की वैल्यू आ गई हमारी फिफ्टी थ्री। तो ए आ चुका है हमारा फिफ्टी थ्री, लिख दीजिए यहाँ पे ए की वैल्यू। चलते हैं ए थ्री निकालते हैं। ए थ्री निकालने के लिए क्या करना है हमें, थर्टी एट के अंदर फिफ्टीन माइनस फिफ्टीन को ऐड कर देना है। माइनस फिफ्टीन जब इसमें ऐड होगा कितना बच जाएगा, टू और थ्री। तो ए थ्री आ गया अपना ट्वेंटी थ्री के बराबर, लिख दीजिए ट्वेंटी थ्री के बराबर इसको। फिर ट्वेंटी थ्री में से जब अपन फिफ्टीन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे कितना बचेगा, डी निकल जाएगा और ए फोर निकलेगा, फिर तो निकल जाता है हमारा एट। अब एट में से हमने फिफ्टीन को वापस से सब्ट्रैक्ट कर लिया तो हमारा ए फोर निकल जाएगा। तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारा माइनस का सेवन, और माइनस का सेवन और वापस से माइनस फिफ्टीन करेंगे जब अपन ऐड करेंगे अपन तो हमारा ए सिक्स निकल जाएगा। हमें पता है ये वेरिफिकेशन के लिए कर रहे हैं हम, तो हम देखते हैं माइनस फिफ्टीन माइनस सेवन कितना आ जाता है हमारा, माइनस ट्वेंटी टू के बराबर आ जाता है। मतलब हमारा ए सिक्स निकल चुका है, मतलब वेरीफाई हो चुका है ये। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है, find thirty first term of an AP. मतलब आपको ए थर्टी वन निकालना है और ये आपका अननोन दे रखा है क्वेश्चन ने।
फिर ये बोल रहा है कि जिसकी 11 टर्म जो है वो 38 के बराबर है, जिसकी 11 टर्म जो है वो 38 के बराबर है। तो क्या लिख देंगे हम, A eleven is equal to 38। बढ़ते आगे, आगे क्या दिया हुआ है, और उसकी 16 टर्म जो है वो 73 के बराबर, तो हमने लिख दिया A sixteen is equal to 73। Formula याद करो, फॉर्मूला क्या बोलता है, A N is equal to A plus N minus one into D. यहाँ देखते हैं हम, ए और ए तो है, एन की वैल्यू 11 बता रहे हैं, तो क्या करें, फॉर्मूला पुट कर देते हैं। तो देखो कर देते हैं फॉर्मूला पुट, तो हो जाता है हमारा A eleven is equal to A जो कि unknown plus N minus one. N हमें पता है कि वो 11 के बराबर है, 11 minus one will be 10, right. तो हमने यहाँ पे पुट कर दिया 10, डी हमारे लिए अननोन है, यहाँ पे आ गया डी, इसको बोल दीजिए इक्वेशन 1। वापस से ए सिक्सटीन के लिए सेम इक्वेशन में वैल्यूज पुट करते हैं, एन की वैल्यू 16 पुट कर दीजिए, A sixteen is equal to A हमारे लिए अननोन। फिर बात करते हैं, यहाँ पे जाएगा 16 माइनस वन हो जाएगा 15, 15 डी। सेम काम करना है वापस से। अब ए इलेवन की जगह आप 38 लिख दीजिए और ए सिक्सटीन की जगह आप 73 भी लिख दीजिए। इक्वेशन 2 को इक्वेशन 1 से आप करवा दीजिए सब्ट्रैक्ट। तो हमने बोला subtracting equation, equation 2 with equation 1। Values put करते हैं, कितना है, A plus fifteen D is equal to 73 और उधर कितना है, A plus ten D is equal to, is equal to 38। चलो सॉल्व करो इसको। क्या करेंगे, सब्ट्रैक्शन कर रहे हैं अपन, तो नीचे वाली जो अपनी इक्वेशन है उसके ऊपर नेगेटिव साइन आ जाएंगे सारे, नेगेटिव नेगेटिव नेगेटिव, मतलब साइंस का चेंज हो जाएगा। अगर यहाँ पे माइनस का होता तो वो प्लस का हो जाता। ए से A cancel out, fifteen D minus ten D give us five D. Similarly तो 73 से जब अपन ने 38 को सब्ट्रैक्ट करा दिया तो हमारा बचा 35 के बराबर, फाइव वन जा फाइव, फाइव सिक्स जा थर्टी फाइव, सेवन जा थर्टी फाइव, तो सेवन जा थर्टी फाइव, डी की वैल्यू आ गई आपके 7 के बराबर, डी आ गया आपका 7 के बराबर। अब क्या है, आपको डी पता लग गया। अब क्या करेंगे आप, डी निकल गया है तो आप ए भी निकाल सकते हैं, तो डी की वैल्यू आप पुट कर दीजिए फर्स्ट इक्वेशन के अंदर। तो डी की वैल्यू जब मैंने फर्स्ट इक्वेशन में पुट करी तो कितना हो गया, 38 is equal to A plus ten into D, मतलब टेन इंटू सेवन, मतलब सेवेंटी आ गया। तो ए की वैल्यू आ गई आपकी माइनस सेवेंटी प्लस का थर्टी, माइनस सेवेंटी और प्लस का थर्टी, तो आपका ए आ जाता है माइनस थर्टी टू के बराबर। कितने के बराबर, माइनस थर्टी टू के बराबर। ए की वैल्यू निकल गई है, डी की वैल्यू निकल गई है, बचा A thirty one unknown. A thirty one को वापस से फॉर्मूले में पुट किया, एन कितना है 31 है, वैल्यूज देखो क्या हो जाएगा, ए, ए ए कितना है हमारा माइनस थर्टी टू, यहाँ पे पुट किया हमने minus thirty two plus n minus one, क्या है एन माइनस वन, एन जो है वो थर्टी वन है, thirty one minus one give us thirty, तो ये आ गया हमारा थर्टी के बराबर। और जो डी है हमारा सेवन के बराबर है, आप लिख दीजिए सेवन के बराबर। तो हमारा ए थर्टी वन बेसिकली क्या हो जाता है minus thirty two plus seven three जा ट्वेंटी वन, तो इसको आप सब्ट्रैक्ट करा दीजिए, आपका ए थर्टी वन आ जाएगा। सब्ट्रैक्ट कराने के बाद हमारा ए थर्टी वन आ जाता है वन सेवेंटी एट के बराबर। क्वेश्चन यहाँ पे समाप्त हुआ। चलते हैं अगले टाइप के ऊपर। अगले टाइप में बोला गया है an AP consist of fifty terms of which third term is twelve and the last term is one zero six, find the twenty four twenty ninth term. तो बेसिकली आपको दे रखा है a third is equal to twelve, इधर से दे रखा है कि भाई लास्ट टर्म वन जीरो सिक्स के बराबर है, मतलब पचास टर्म ही है, मतलब लास्ट टर्म जो है वो वन जीरो सिक्स है, मतलब A fifty is equal to one zero six. और फाइंड आउट क्या करना है ट्वेंटी नाइन टर्म, मतलब ए ट्वेंटी नाइन हमारा हो गया अननोन। चलो वापस से वही फॉर्मूला, फॉर्मूला क्या बोलता है A N is equal to A plus n minus one into D. ठीक है, तो करते हैं इस पे। सबसे पहले इस इक्वेशन पे लगा देते हैं, ए थ्री की वैल्यू पुट करते हैं। तो ए थ्री हमने पुट किया तो क्या आ जाता है ए जो कि हमारे लिए unknown plus n minus one, n कितना है हमारे पास में थ्री है, थ्री माइनस वन मतलब टू, टू इंटू डी कितने के बराबर है भाई ट्वेल्व के बराबर है। ये हो गई हमारी इक्वेशन वन। चलते इक्वेशन टू पे, कितना है ए फिफ्टी है, फिफ्टी वैल्यू पुट करी, ए हमारा unknown, n minus one, fifty minus one give us forty nine into D, A fifty कितने के बराबर है वन जीरो सिक्स के बराबर है, तो यहाँ पे लिख दीजिए वन जीरो सिक्स, इसको बोल दीजिए इक्वेशन नंबर टू, और वापस से इक्वेशन टू को इक्वेशन टू को सब्ट्रैक्ट करवा दिया मैंने इक्वेशन वन से, a plus forty nine d is equal to one zero six and a plus two d is equal to twelve. Sign change, sign change, sign change, a से ए कैंसिल आउट, फोर्टी नाइन डी में से जब टू डी गया तो कितना बचा अपना फोर्टी सेवन डी बचा। इधर देखते हैं कितना बचेगा, नाइन्टी फोर बचा, कितना बचा नाइन्टी फोर बचा। चलो डी की वैल्यू क्या आती रह रही है हमें, डी इज इक्वल टू आ रहा है हमारा forty ninety four by ninety four by forty seven, forty seven one जा फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन टू जा नाइन्टी फोर, तो हमारा डी की वैल्यू आ गई है यहाँ से टू।
क्या करेंगे अब, अब इधर ये फॉर्मूला में पोर करेंगे और वैल्यूज फाइंड आउट करेंगे। D निकल चुका है तो सबसे पहले कोई भी इक्वेशन में रख के आप ए बी निकाल लीजिए। तो d की वैल्यू मैंने रखी इक्वेशन 1 के अंदर, तो ये हो गया 12 is equal to A plus two into D, two into two will be four, और जब पॉजिटिव 4 इस तरफ आएगा तो नेगेटिव का 4 हो जाएगा, 12 माइनस 4 इज 8, तो हमारे पास में आंसर आ जाता है 8 is equal to A. A की वैल्यू आ गई है हमारी 8। क्या करें, वैल्यूज पुट करो, करते हैं। A twenty nine is equal to A जो कि हमारा 8 के बराबर है plus n minus one, n minus one क्या हो जाएगा इस केस में, twenty nine minus one will be twenty eight into D, D कितना है हमारा 2 के बराबर। बड़ा आसान सा आ रहा है, सॉल्व कर लीजिए इसको। 8 plus sixteen four five fifty six is equal to fifty six plus eight कर लेंगे अपन और हमारा आंसर आ जाएगा 64 के बराबर। ए ट्वेंटी नाइन आ गया हमारा 64 के बराबर। क्वेश्चन यहाँ पे समाप्त हुआ। अगले वाले टाइप पे चलते हैं। अगला टाइप में ये बोला जा रहा है कि जो कॉमन डिफरेंस है फर्स्ट 100 टर्म्स का, दो अलग अलग एपीज का, वो है 100। तो पहली एपी बोल देते हैं हम A B C and so on, दूसरी एपी बोल देते हैं अपन capital A capital B capital C and so on. तो ये बोल रहे हैं कि इसका इसका दोनों का, जैसे इसका ए हंड्रेड और इसका ए हंड्रेड का जो सब्ट्रैक्शन है वो आ रहा है 100 के बराबर। अब ये पूछ रहे हैं कि भाई 1000 के अंदर क्या हो जाएगा, ए थाउजेंड माइनस ए थाउजेंड कितना वैल्यू आ जाएगी, तो वो फाइंड आउट करना है। तो पहले तो हमें ये पता है कि A hundred minus A hundred is equal to hundred, इतना हमें पता है। अब क्या करेंगे अपन, फॉर्मूला पुट करेंगे। कौन सा वाला फॉर्मूला, यही A N is equal to A plus N minus one into D, यही फॉर्मूले को हम पुट कर देंगे फटाफट। तो करते हैं इसके अंदर पुट, फॉर्मूले में पुट किया। फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D. A क्या है इस केस में, ए ही है, तो हमने यहाँ पे लिखा ए प्लस एन, एन कितना है hundred minus one will be ninety nine, और डी जो है वो डी है। यहाँ पे एक चीज और बताई दी है कि कॉमन डिफरेंस जो है वो दोनों का बराबर है। इन सीरीज के अंदर जो डी है, दोनों सीरीज के अंदर जो डी है वो सेम है, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया A plus ninety nine D minus का, वापस से same formula A plus N minus one into D. इस केस में ए हमारा कैपिटल ए है, इस केस में ए हमारा कैपिटल है, तो यहाँ पर लिख दीजिए capital A plus N minus one मतलब हंड्रेड माइनस वन मतलब नाइनटी नाइन, और डी तो स्मॉल डी ही है इनका भी, तो small D is equal to hundred.
इसको थोड़ा सॉल्व करते हैं, ये हो जाता है A plus ninety nine D minus का कैपिटल ए माइनस का नाइनटी नाइन डी, क्योंकि माइनस साइन जब ब्रैकेट के अंदर गया तो उसने उसको नेगेटिव बना दिया, इज इक्वल टू हंड्रेड। तो माइनस का नाइनटी नाइन डी प्लस का ninety nine D cancel out, तो मतलब small a minus capital A will be hundred. ये हमें पता लग गया। बिना कोई टाइम गवाए हम थाउजेंड भी निकाल देते हैं इसका। क्या निकाल देते हैं? थाउजेंड का डिफरेंस भी निकाल देते हैं। Capital A thousand is equal to what, यही फाइंड आउट करना है हमें। तो इनके अंदर इनके फॉर्मूलाज को पुट करते हैं हम। फॉर्मूला यही बोलता है A N is equal to A plus N minus one into D. तो इसमें करते हैं पुट, क्या हो जाता है, ए की जगह ए ही आने वाला है, एन माइनस वन मतलब thousand minus one will be nine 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 D, minus का साइन लगाया, capital A plus N minus one वापस से वही नाइन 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 और डी तो सेम ही है दोनों का। देखते हैं क्या आ जाता है, A plus nine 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 D minus A minus का nine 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 D, nine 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 D से nine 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 D cancel out, क्या बचा, capital small a minus capital A, जो कि हमें पता है हंड्रेड के बराबर है, ऑलरेडी हम निकाल चुके हैं ये तो। तो हमने क्या बोला कि इसकी वैल्यू भी हंड्रेड के बराबर ही आएगी, जो इनके बीच का डिफरेंस है वो भी हंड्रेड के बराबर ही आएगा। ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं, आसान क्वेश्चन होते हैं, थोड़ा सा दिमाग लगाना होता है, वर्ड प्रॉब्लम्स को अच्छे से पढ़ना होता है और उनको एकदम स्टैंडर्ड फॉर्म में पुट डाउन करना होता है। चलते हैं अगले टाइप के ऊपर। क्या बोल रहा है, find the twenty term from the last of the AP. Basically ये बोल रहा है कि आपको ट्वेंटी टर्म्स निकालनी है, कहां से, पीछे से। जब पीछे से निकालनी ही है तो उसको पहला बना दो। कहने का मतलब क्या है कि जो लास्ट टर्म से आपको ट्वेंटी टर्म निकालनी है तो लास्ट टर्म को ही फर्स्ट टर्म बना देता हूं, ठीक है। तो मैंने लास्ट टर्म को फर्स्ट टर्म बना दिया, तो थर्ड टर्म हो गई third last term, second term हो गई second last term, and first term हो गई लास्ट टर्म। आई होप ये क्लियर होगा, ठीक है। अब इनके बीच में जो डिफरेंस था कितने का था, देखो थ्री, मतलब eight minus three give us five. तो जब सीरीज को मैंने पूरा इन्वर्ट कर दिया तो मेरा d जो हो जाएगा इस केस में, d जो हो जाएगा इस केस में वो हो जाएगा माइनस का फाइव। चेंज कर दिया ना हमने, d की वैल्यू अब सीरीज की क्या हो जाएगी, माइनस फाइव। अब तो आसान है, ए ट्वेंटी निकालना है, A twenty is equal to A plus N minus one into D. A twenty will be A, A की वैल्यू क्या है टू फिफ्टी थ्री, एन हमारा हो जाएगा twenty minus one give us nineteen, और डी आ रहा है हमारा माइनस फाइव, क्योंकि हमने पूरी सीरीज को इन्वर्ट कर दिया। सीरीज पहले थी, उसके में जो कॉमन डिफरेंस था वो फाइव था, इस केस में कॉमन डिफरेंस जो होगा d is equal to minus five हो जाएगा। चलो सॉल्व कर लेते हैं। A twenty is equal to two fifty three, forty five और ये हो जाएगा हमारा 95। तो 253 माइनस 95 करेंगे तो 820 आ जाएगा हमारा। फटाफट सॉल्व करिए और आंसर लिख दीजिए। तो 153 माइनस 95 किया हमने तो 158 के बराबर आंसर आ गया। 820 जो आ गया है वो 158 आ गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में बोल रहा है फाइंड द सम। कितना सम फाइंड आउट करना है, 100 टर्म तक सम फाइंड आउट करना है आपको। मतलब बेसिकली आपको एस हंड्रेड निकालना है। एस हंड्रेड के लिए फॉर्मूला क्या हो जाएगा हमारा, फॉर्मूला होता है एस एन का, S N is equal to N by two, two A plus N minus one into D. तो फॉर्मूले में पुट करेंगे, एन की वैल्यू क्या है 100 है, तो ये हो जाएगा आपका 100 बाय टू इंटू टू ए। ए की वैल्यू कितनी है आपकी point six, point six into two will be one point two. Okay, तो यहाँ पे आ जाता है आपका 1.2 प्लस का एन माइनस वन मतलब 100 माइनस वन मतलब 99 इंटू डी। डी की वैल्यू क्या है हमारी 1.7, 1.7 माइनस 0.6, तो डी की वैल्यू आ जाती है हमारी 1.1 के बराबर। कितने के बराबर, 1.1 के बराबर। तो हम इसको इधर लिख देते हैं 1.1। जब इसको सॉल्व करते हैं हम तो देखो कितना आ जाता है, 2 divide by 100 divide by 2 is 50, तो S hundred is equal to 50 into one point two into ninety nine into point हटा दो थोड़ी देर के लिए, 11 बाय 10 हो गया ये। 99 इंटू 11 करके देख लो कितना आता है। तो 99 इंटू 11 किया हमने और ये आ जाता है हमारा 1089 by 10 plus 1.2 into 50 is equal to S hundred. तो basically S hundred will be is equal to 50 bracket के अंदर 1.2 और इसको हम पॉइंट लगा देते हैं वापस से, कितना आ जाएगा 108.9 प्लस का 108.9। करते हैं सॉल्व इसको, ये हो गया 11 हमारा, 1 यहाँ आ गया, 9 10 0 1 यहाँ गया, 1 1 0 इंटू 50 एस हंड्रेड हो गया हमारा। एक जीरो से पॉइंट हटा, ये हो जाएगा 5055। ठीक है, तो एस हंड्रेड आ गया हमारा 5055। सम ऑफ फर्स्ट 100 टर्म आ गई है हमारी इस सीरीज की 505। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में भी यही बोला है फाइंड द सम। आपको सीरीज दे रखी है, पहले 11 टर्म निकालनी है, पहले 11 टर्म का आपको सम निकालना है। तो आपको पता है S eleven is equal to N by two, N by two मतलब eleven by two, two A, इस केस में two into A is one by fifteen plus N minus one मतलब eleven minus one give us 10 into D. D कितना है इधर, D is equal to One by twelve minus one by fifteen, solve करते हैं तो twelve into fifteen, fifteen minus twelve give us three by twelve into fifteen, three four जा, ये हो जाता है हमारा सिक्सटी के बराबर। तो वन बाय सिक्सटी जो है हमारा डी आ चुका है। तो यहाँ पे लिख दिया हमने वन बाय सिक्सटी, जीरो से जीरो हटा दीजिए आप और फिर सॉल्व कर लीजिए इसको। Eleven by two into two by fifteen plus one by six, solve कर लीजिए, एलसीएम ले लीजिए, six into two is twelve and fifteen, तो S eleven is equal to eleven by two, fifteen into six is equal to twelve plus fifteen, that will be equal to twenty seven by ninety. Okay, three की टेबल से हटा दीजिए इसको, ये हो जाएगा थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन एंड थ्री थ्री जा, ओके फिर हटा दीजिए थ्री एंड ये हो जाएगा टेन, तो ये हो जाएगा thirty three, thirty three by twenty. तो एस इलेवन आ गया हमारा थर्टी थ्री बाय ट्वेंटी के बराबर। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बोल रहा है find the sum of the given below. पहले आपको सम फाइंड आउट करना है इस इक्वेशन, इस पूरी सीरीज का सम निकालने के लिए पहले आपको एन निकालना पड़ेगा। एन मतलब आपको सबसे लास्ट टर्म की टर्म निकालनी पड़ेगी, कौन सी टर्म है वो। तो इसका एन कैसे फाइंड आउट करेंगे, जो इसकी लास्ट टर्म की वैल्यू है वो कैसे फाइंड आउट करेंगे कि भाई आपको पता है कि ये ए एन के बराबर है, A N is equal to minus two thirty. आपको पता है इसका ए क्या है, बिल्कुल पता है, A is equal to minus five है। आपको पता है इसका डी क्या है, डी हो जाएगा हमारा माइनस एट माइनस का माइनस फाइव, तो डी की वैल्यू आ गई हमारा माइनस एट प्लस का फाइव, तो डी की वैल्यू निकल जाती है हमारा माइनस का थ्री। कितनी निकल जाती है, डी की वैल्यू हो जाती है माइनस का थ्री। अब एन फाइंड आउट करना है तो हम बोलेंगे ए एन का फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D, कितने के बराबर है A N, minus two thirty के बराबर है। ए की वैल्यू हमारी minus five, minus five put किया, एन जो है वो हमारा अननोन, डी की वैल्यू है हमारी माइनस थ्री के बराबर, is equal to minus two thirty. भेजिए, माइनस का फाइव उस तरफ जाएगा तो प्लस का फाइव, माइनस का टू थर्टी प्लस का फाइव विल बी माइनस का टू टू फाइव, तो लिख देते हैं इसको, तो माइनस का टू टू फाइव। जब माइनस के टू टू फाइव को आप माइनस के थ्री से डिवाइड करवाते हैं तो आ जाता है N minus one is equal to, यहाँ मल्टीप्लिकेशन में इसलिए वो वहां पे डिवीजन में चला गया, माइनस का टू टू फाइव बाय माइनस का थ्री, माइनस से माइनस गया, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, एन वन बचा तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो ये हो जाएगा n minus one is equal to seventy five, मतलब n is equal to seventy five plus one, मतलब एन की वैल्यू आ गई हमारी सेवेंटी सिक्स। तो हमें ये पता है कि ये जो वैल्यू है वो सेवेंटी सिक्स पे आ रही है, मतलब हमें एस सेवेंटी सिक्स निकालना है। फॉर्मूला लगा दीजिए, एस एन का फॉर्मूला क्या होता है, n by two, two a plus n minus one into d. S seventy six is equal to n by two मतलब seventy six by two into two a. A कितना है अपना minus five, minus five into two is minus ten plus n minus one. N कितना है हमारा seventy six, seventy six minus one is seventy five into d, d हमारा माइनस थ्री के बराबर, लिख दीजिए माइनस थ्री। सॉल्व करते हैं इसको, S seventy six is equal to seventy six by two minus ten plus का, तो three into five is fifteen, तो ये हो गया five, twenty one plus one is twenty two. तो वैल्यू आ जाती है आपकी S seventy six is equal to seventy six by two into minus two thirty five by two. Solve कर दीजिए इसको, थ्री जा सिक्स एंड एट जा, तो ये हो जाता है S seventy six is equal to thirty eight into minus का टू थर्टी फाइव। जो सॉल्व करने के बाद आंसर आएगा वही हमारा एस सेवेंटी सिक्स है। तो हमारा आ जाता है ये माइनस का एट नाइन थ्री जीरो के बराबर, तो एस सेवेंटी सिक्स हमारा आ गया माइनस का एट नाइन थ्री जीरो। ये टाइप यहाँ खत्म हुआ। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगले क्वेश्चन में बोला गया है कि ए ट्वेल्व की वैल्यू थर्टी सेवन है, डी की वैल्यू थ्री है, ए निकालना है, एस ट्वेल्व निकालना है। तो सबसे पहले तो ए ट्वेल्व की बात करें, फॉर्मूला क्या हो जाता है, S A N is equal to A plus N minus one into D. लिख दीजिए ए ट्वेल्व मतलब thirty seven is equal to A जो कि अननोन है हमारे लिए, एन जो है वो हो जाएगा ट्वेल्व माइनस वन इलेवन के बराबर, और डी जो हो जाएगा वो थ्री के बराबर है, तो into three. Thirty seven is equal to A plus thirty three, positive thirty three उधर गया तो नेगेटिव थर्टी थ्री हो जाएगा, thirty seven minus thirty three is equal to A, तो ये हो जाएगा फोर के बराबर। ए इज इक्वल टू आ गया हमारा फोर, ए फोर आ गया हमारा, निकल गया हमारी ए की वैल्यू। एस ट्वेल्व निकालनी है, एस ट्वेल्व का फॉर्मूला पुट करें, S N is equal to N by two, two A plus N minus one into D. तो S twelve is equal to twelve by two, two into A, A की वैल्यू है four, four into two is eight plus twelve minus one is eleven, और डी हो जाता है हमारा थ्री के बराबर, तो हमने थ्री पुट कर दिया, ये हो गया सिक्स के बराबर। S twelve is equal to six into eight plus thirty three, तो एट प्लस थर्टी थ्री हो गया हमारा फोर्टी वन के बराबर, फोर्टी फोर इंटू सिक्स करना है अब हमें, सिक्स, तो हमारा एस ट्वेल्व आ गया टू फोर्टी सिक्स के बराबर। कितने के बराबर? टू फोर्टी सिक्स के बराबर। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि हमारा ए एन जो है वो फोर के बराबर है, ठीक है, डी जो है हमारा टू के बराबर है और जो एस एन है हमारा वो माइनस फोर्टीन के बराबर है। हमें एन और ए फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले तो फॉर्मूला लगाते हैं हम ए एन वाला। ए क्या हो जाता है, ए एन क्या हो जाता है हमारा, A plus N minus one, N minus one into D. D कितना दे रखा है, टू के बराबर, टू पुट कर दीजिए इस तरफ, इज इक्वल टू फोर आ जाता है। एस एन की बात करते हैं। एस एन का फॉर्मूला, एक फॉर्मूला और है, याद है अगर आपको, S N is equal to N by two A plus L बोल दीजिए या ए एन बोल दीजिए, बात तो एक ही रहती है। तो S N is equal to आ जाएगा हमारा एन बाई टू, ए की जगह ए तो अननोन है और ए एन है फोर के बराबर, तो हमने लिख दिया फोर, और एस एन की जगह मैं पुट कर सकता हूँ माइनस फोर्टीन, तो मैं यहाँ पे पुट कर देता हूँ माइनस फोर्टीन। तो इन दोनों को देख के मुझे लग रहा है कि एक ए अननोन है, एक एन अननोन है, आपके पास में दो इक्वेशन है और दो अननोन है, तो मतलब काम हो सकता है हमारा आसानी से। तो देखो two into minus fourteen is minus twenty eight, A जब ए, ए तो N into A plus four आ गया है यहाँ पे हमारे पास में। चलो यहां से हम ए की वैल्यू निकाल के इसमें पुट कर देते हैं। तो सिंपली इसको ऐसे लिख देते हैं ए इज इक्वल टू, इस पूरे पार्ट को उधर भेज दिया मैंने, four minus N minus one into two, ये वैल्यू हम उसमें पोर कर देते हैं, तो हो जाता है माइनस का twenty eight N is equal to N into A, A की जगह मैं पुट कर देता हूँ four minus N minus one into two, तो लिख देते हैं इसको four minus N minus one into two plus का फोर यहाँ पे आ रहा है, तो ये हो जाएगा minus twenty eight is equal to N, four को तो रहने दो ऐसे, माइनस अंदर गया और टू मल्टीप्लाई हुआ तो ये हो गया माइनस का टू एन, और जब टू अंदर मल्टीप्लाई हुआ माइनस वन से तो हुआ माइनस का टू, माइनस का टू जब माइनस से मल्टीप्लाई हुआ तो हो गया प्लस का टू और प्लस का फोर, ठीक है। अब फोर फोर हो गया एट प्लस टू टेन, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस का twenty eight is equal to N minus two N और प्लस का टेन।
क्या करते हैं, टू कॉमन ले लीजिए, इसमें से टू कॉमन ले लिया हमने और एन को अंदर भेज दीजिए, माइनस का एन स्क्वायर प्लस का फाइव एन, ठीक है। टू से इसको हटा दीजिए, हो जाता है फोर्टीन के बराबर, उस तरफ ले लीजिए तो आपका इक्वेशन बनती है माइनस का एन स्क्वायर प्लस का फाइव एन और प्लस का फोर्टीन। माइनस से मल्टीप्लाई करा दीजिए क्योंकि एन को पॉजिटिव रखते हैं, तो ये हो जाता है एन स्क्वायर माइनस का फाइव एन माइनस का फोर्टीन। अब आपके पास में दो तरीके एन निकालने के, या तो आप मिडल टर्म स्प्लिट कर दीजिए या फिर आप धराचार्य फार्मूला लगा दीजिए, जिसको अपन क्वाड्रेटिक इक्वेशन फार्मूला भी बोलते हैं। तो मिडल टर्म स्प्लिट करने का ट्राई करते हैं अपन। मिडल टर्म स्प्लिट कैसे होगी, माइनस फाइव एन है, मतलब मिडल टर्म को ऐसे स्प्लिट करना है मुझे कि वो आगे और पीछे के मल्टीप्लिकेशन के बराबर हो और ऐड करने पे माइनस फाइव एन वापस आ जाए। तो सोचते हैं क्या पॉसिबिलिटी है। हम ले सकते हैं माइनस सेवन एन और प्लस का टू एन। जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे हम तो कितना हो जाएगा, माइनस का फोर्टीन एन स्क्वायर के बराबर, जो कि इन दोनों से मल्टीप्लाई करने से आता है, और इन दोनों का एडिशन जो होगा वो वापस से माइनस का फाइव एन हमें प्रोवाइड कर देगा। मतलब ये दोनों सही रहेंगे। पुट कर देते हैं एक बार, तो ये हो जाता है हमारा एन स्क्वायर माइनस का सेवन एन प्लस का टू एन माइनस का फोर्टीन is equal to zero. इन दोनों में कॉमन किया एन, तो एन कॉमन ले लिया मैंने, n into n minus seven बचेगा। इन दोनों में कॉमन किया टू, टू कॉमन ले लो तो बचेगा एन माइनस सेवन। आगे पीछे वाले ब्रैकेट पूरे कॉमन ले लिए तो बचा n minus seven into n plus two is equal to zero. That means that n minus seven is equal to zero, n plus two is equal to zero. N की वैल्यू यहाँ से सेवन आती है जो कि सही है, और यहाँ पे एन की वैल्यू माइनस टू आती है और अपना कोई भी टर्म माइनस टू के बराबर नहीं हो सकता है, इसलिए हमने उसको रिजेक्ट किया और हम यूज करेंगे एन की वैल्यू सेवन। तो यहाँ पे फॉर्मूला में आप एन की वैल्यू सेवन पुट करेंगे और सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले ये वाला जो फॉर्मूला था इसको देखिए क्या था फॉर्मूला, खोलते ए एन का फॉर्मूला क्या था, a plus n minus one into d, d था टू के बराबर, इज इक्वल टू फोर आ रहा था। एन की वैल्यू कितनी आ गई सेवन, इसमें पुट कर दीजिए सेवन, तो ये हो जाएगा सिक्स इंटू टू ट्वेल्व, फोर उधर गया माइनस का हो गया, तो ए की वैल्यू जो आ रही है आपकी माइनस का एट आ रही है। कितनी आ रही है, माइनस की एट आ रही है, और एन की वैल्यू सेवन और ए की वैल्यू माइनस का एट आ रहा है। आपका क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त हो गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन देखते हैं क्या बताया गया है। ए की वैल्यू थ्री दे रखी है, एन की वैल्यू एट, एस की वैल्यू वन नाइनटी टू और डी फाइंड आउट करना है। बड़ा आसान सा क्वेश्चन है। आपको एस एन दे रखा है वन नाइनटी टू के बराबर, एस एन का फॉर्मूला लगा देंगे, क्या हो जाता है एन बाई टू एन है एट के बराबर, eight by two, two A मतलब three into two is six plus N minus one, N है हमारा एट के बराबर, eight minus one is seven into D, four से हटा दो इसको, four into six is twenty four plus four into seven into D. Twenty four को उधर भेजा तो ये हो गया ninety four, one ninety two minus twenty four is equal to four into seven into D के बराबर। तो one ninety two minus twenty four give us one six will give us one sixty eight is equal to four into seven D. Division में डाल दीजिए इसको, one sixty eight by four into seven D. One sixty eight को फोर से हटाते हैं तो हमारा आ जाता है फोर्टी टू के बराबर, forty two by seven is equal to D आ जाता है। और जब फोर्टी टू को डिवाइड कराते हैं सेवन से तो हमारा आ जाता है सिक्स के बराबर। तो डी की वैल्यू आ गई हमारी सिक्स के बराबर। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। डी निकल चुका है हमारा सिक्स, डी आ गया हमारा सिक्स के बराबर। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में देखिए क्या बताया गया है कि हमें दे रखा है कि लास्ट टर्म जो है वो ट्वेंटी एट के बराबर है, एस एन जो है वो वन फोर्टी फोर के बराबर है, and their total terms are nine. Find करना है हमें ए। ये तो बहुत आसान है। फॉर्मूला कौन सा इस्तेमाल होगा, S N is equal to N by two A plus L. चलो पुट करते हैं, ए की एन की वैल्यू है nine by two, S N हमें दे रखा है वन फोर्टी फोर के बराबर और ए हमारा अननोन, एल दे रखा है ट्वेंटी एट के बराबर। ले जाइए उस तरफ, one forty four into two by nine is equal to A plus twenty eight. थोड़ा बहुत सॉल्व कर ले इसको आप, तो नाइन सिक्सटीन जा हो जाता है हमारा, one forty four into two is equal to A plus twenty eight के बराबर आ जाता है ये हमारा। तो ये हो जाता है thirty two minus twenty eight is equal to A. कितना आ गया, thirty two minus twenty eight is equal to A. Thirty two minus twenty eight कर लीजिए आप, आपका ए निकल जाएगा। फोर के बराबर आ गया है हमारा ए, ए की वैल्यू फोर आ चुकी है। तो ये क्वेश्चन भी यहाँ पे समाप्त होता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में बोला गया है find the sum of the first fifteen term of eight. तो एन की वैल्यू दे रखी है आपको फिफ्टीन, ए आपको पता है एट के बराबर है और डी भी आपको पता है कि एट के बराबर है क्योंकि मल्टीपल्स ऑफ एट है। तो डायरेक्टली फॉर्मूला पुट करते हैं अपन, S fifteen is equal to fifteen by two into two A, तो मतलब sixteen, eight into two is sixteen, N minus one मतलब फिफ्टीन माइनस वन मतलब फोर्टीन इंटू एट।
यहाँ से आप चाहे तो एट कॉमन ले लीजिए, S fifteen is equal to fifteen by two into eight, यहाँ बचा आपका टू प्लस फोर्टीन, फोर हो गया ये, fifteen into four is sixty और अंदर हो गया सिक्सटीन के बराबर, मल्टीप्लाई करा दीजिए, एस फिफ्टीन आ गया आपका नाइन सिक्सटी के बराबर, एस फिफ्टीन आ गया आपका नाइन सिक्सटी के बराबर। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो इसमें बोला गया है कि स्टूडेंट्स को प्राइस बांटा जा रहा है, तो टोटल जो प्राइस मनी है वो हमारा सेवन हंड्रेड है और हम हर एक प्राइस मनी के बाद में, मतलब फर्स्ट प्राइस जिसको मिला उसको मान लेते हैं पी मिला, अगला प्राइस जिसको मिलेगा उसको माइनस ट्वेंटी रुपीज हो जाएगा उसका, फिर ऐसे ही माइनस ट्वेंटी मतलब माइनस फोर्टी हो जाएगा एंड सो ऑन। और कितना मिला, सात बार मिला, मतलब आपको बेसिकली क्या दे दिया, एन की वैल्यू सेवन दे दी है इन्होंने, और इन्होंने एस एन भी दे चुका है, कितने के बराबर दे चुके हैं, सेवन हंड्रेड के बराबर दे चुके हैं, और इनफैक्ट डी भी दे दिया, डी कितना है, माइनस ट्वेंटी के बराबर आ गया, तो डी की वैल्यू भी हमें पता है माइनस ट्वेंटी है। फाइंड करना है वैल्यू ऑफ ईच प्राइस, मतलब बेसिकली आपको ए फाइंड आउट करना है और फिर सारे प्राइस की वैल्यूज फाइंड आउट हो जाएगी। तो फॉर्मूला लगाते हैं, S N is equal to N by two, two A plus N minus one into D. S N हमारा है सेवन हंड्रेड के बराबर, पुट करें सेवन हंड्रेड, एन की वैल्यू है सेवन, तो यहाँ पे हो जाएगा seven by two, two into A. A की बात करें हम तो ए को हम पी बोल रहे हैं, तो आप भी यहाँ पे पी लिख दीजिए। एन माइनस वन मतलब सेवन माइनस वन मतलब सिक्स हो गया। डी की वैल्यू माइनस ट्वेंटी है, यहाँ पे आप माइनस ट्वेंटी इसको पुट कर दें। क्या करें, दोनों में से टू कॉमन ले लेते हैं, काम आसान हो जाएगा। और सेवन वन जा सेवन, सेवन हंड्रेड जा सेवन हंड्रेड, तो ये हो गया hundred is equal to one by two. यहाँ से हमने टू कॉमन ले ही लिया है, तो ये हो जाएगा हमारा पी, और टू कॉमन ले लिया हमने तो ये बचेगा प्लस का six into minus ten, two से टू कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। Hundred is equal to hundred is equal to P, और ये हो जाएगा माइनस सिक्सटी के बराबर, तो उधर जाके ये हो जाएगा hundred plus sixty is equal to P. P की वैल्यू आ रही है हमारी वन सिक्सटी, तो मतलब जिसको फर्स्ट प्राइस मिलने वाला है उसको मिलने वाला है वन सिक्सटी रुपीज। कितना मिलने वाला है, उसको मिलने वाला है वन सिक्सटी। अगला वाला प्राइस कितने का हो जाएगा, वन फोर्टी का हो जाएगा, अगला वाला वन ट्वेंटी, अगला वाला हंड्रेड, उसके अगला वाला एटी एंड उसके अगला वाला हो जाएगा हमारा सिक्सटी के बराबर, और उसके अगला वाला हो जाएगा हमारा फोर्टी के बराबर।
First, second, third, fourth, fifth, sixth and seventh. तो ये आपके सात जो प्राइजेस मिलेंगे उनकी वैल्यूज हमें पता लग गई है। चलते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में बोला गया है कि एक रेस हो रही है, बकेट रखा हुआ है यहाँ पे और फाइव मीटर दूर सब फर्स्ट पोटैटो रखा हुआ है। इसको ये उठाएगी और जाके बकेट में वापस रख देगी। तो मतलब फाइव मीटर ये मूव करती है फर्स्ट पोटैटो को उठाने के लिए और इसको पुट कर देती है। फिर यहाँ से वापस वो रन करती है इस पोटैटो के लिए जो कि एट मीटर दूर हो गया है। फिर वापस पीछे जाके इस पोटैटो को पुट कर देती है। तो बेसिकली हमसे पूछा ये जा रहा है कि फाइंड द कंप्लीट डिस्टेंस जितना उसने कवर किया है। तो हम बोलते हैं कि जो हमारी सीरीज बन जाएगी वो पहले तो फाइव, फिर अगला वाला five plus three eight and so on, ये हमारी सीरीज बन जाएगी। अब वो दो बार भाग रही है, तो इस इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके हैं। या तो आप यहाँ पे लिख दीजिए फाइव प्लस फाइव मतलब टेन, तो आपकी सीरीज बन जाती टेन, फिर आपकी सीरीज बन जाती eight plus eight sixteen and so on. But ये तरीका जो है इसमें गलती होने के चांसेस थोड़े ज्यादा है। इससे बढ़िया क्या करें आप, यहाँ पे आप एस एन निकाले, इसका टोटल सम निकाले, जितना डिस्टेंस इसने कवर किया है, और उसको फिर दो गुना हम कर देंगे, तो क्या हो जाता है फाइव एट ऐसे ही सो ऑन। तो हमारी सीरीज के हिसाब से जो हमारा ए आता है वो है फाइव के बराबर, हमारा जो डी आता है वो है थ्री के बराबर, एट माइनस फाइव is three. अब बोला गया है कितने पोटैटोज है इधर लाइन से, तो यहाँ पे बता दिया गया है कि हमारे कुछ टेन पोटैटोज है, मतलब आपको एन की वैल्यू भी दे दी है टेन के बराबर, तो आपको पता है एन कितना है, टेन के बराबर है। आपको एस एन निकालना है, क्या निकालना है आपको, एस एन फाइंड आउट करना है। तो करते हैं S N find out. S N is equal to N by two, two A plus N minus one into D. Values put करते हैं इसके अंदर, एस टेन निकालना है, S ten will be ten by two into two A, A हमारा फाइव के बराबर, फाइव पुट कर दिया है हमने इधर, प्लस एन माइनस वन मतलब टेन माइनस वन नाइन के बराबर, और जो डी है हमारा वो है थ्री के बराबर। सॉल्व कर सकते हैं इसको आराम से, ये हो गया फाइव, तो S ten is equal to five into ten plus twenty seven, S ten will be five into thirty seven. Solve कर लेते हैं इसको, तो एस टेन आ जाता है हमारा वन एटी फाइव, मतलब एक बार जो जितना वो मूव करेगी वो आ गया हमारा वन एटी फाइव के बराबर। अब हमें पता है कि वो दो बार जा रही है, मतलब एक बार यहाँ से उठा के वापस रखने जा रही है, फिर वापस यहाँ आ रही है, फिर यहाँ पे उठा के रखने जा रही है, फिर वो यहाँ पे जा रही है और वापस आ रही है। तो इसका दो गुना करना पड़ेगा, इंटू टू करना पड़ेगा हमें। कर लीजिए इंटू टू, ये हो जाता है हमारा टेन सिक्सटीन और ये तो हमारा टू इंटू एस टेन आ जाता है थ्री सेवेंटी, मतलब टोटल डिस्टेंस जो है उसने थ्री सेवेंटी मीटर्स मूव करी है। तो हमारा यहाँ पे क्वेश्चन समाप्त हो गया। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन जो है वो अपने ऑप्शनल है, मतलब 5.4 का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना इस पे अच्छे से। क्या बोल रहा है, the sum of the third and the seventh term of an AP is 6, मतलब A three plus A seven is equal to six दे रखा है एंड देयर प्रोडक्ट इज 8, मतलब ए थ्री इंटू ए सेवन आपको 8 दे रखा है। Find the sum of 16 term, मतलब आपको एस सिक्सटीन फाइंड आउट करना है। तो चलो करते हैं, खोल देते हैं इसको फॉर्मूले से। कौन सा फॉर्मूला, ए एन वाला फॉर्मूला। ए एन फॉर्मूला क्या बोलते हैं, A N is equal to A plus N minus one into D. फॉर्मूले पुट करते हैं, वैल्यू 3, तो ये हो जाता है A plus N minus one, मतलब three minus one two D plus का sign A seven, seven put करेंगे तो वापस से A plus seven minus one मतलब six into D is equal to six आ रहा है। पहले इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं, फिर इसमें पुटिंग कर देंगे अपन। तो देखते हैं, ये हो जाता है हमारा टू ए के बराबर और ये हो जाता है हमारा एट डी के बराबर इज इक्वल टू सिक्स आ रहा है। टू से डिवाइड कर दीजिए, A plus four D is equal to six आ रहा है। सेम काम इस इक्वेशन के लिए करते हैं हम, वैल्यूज पुट करते हैं। ए थ्री की जगह आ जाएगा हमारा A plus two D, A seven की जगह आ जाएगा हमारा A plus six D is equal to eight, is equal to eight. यहां से आप ए की वैल्यू निकाल के, ए की वैल्यू निकाल के ए इज इक्वल टू आ जाता है सिक्स माइनस फोर डी, अपन इसमें पुट कर देते हैं। यहाँ पे हल्की सी एक गलती हो गई बच्चा, क्या होगा जब अपन ने 2 से डिवाइड किया तो ये हो जाएगा ए, ये हो जाएगा फोर डी और ये हो जाएगा 3 हमारा, ये हो जाएगा 3 के बराबर, तो यहाँ पे आएगा 3, तो ए आ रहा है हमारा थ्री माइनस फोर डी, ठीक है। तो ए आ रहा है हमारा three minus four D plus two D into three minus four D plus six D is equal to eight. इन दोनों को सॉल्व किया, four D plus two D minus का फोर डी प्लस का टू डी हमारा आ जाता है three minus two D. Similarly यहाँ पे आ जाता है three plus two D is equal to eight. जब इसको हम आराम से देखते हैं तो हमें फॉर्मूला बनता नजर आ रहा है A minus B into A plus B का। यहाँ पे ए मतलब 3 और बी का मतलब टू डी हो रहा है, ठीक है। तो ये बन जाता है हमारा A square minus B square. तो हमारा ए है 3 के बराबर, तो ये हो जाएगा 9 माइनस बी स्क्वायर, बी क्या है हमारा टू डी के बराबर है, तो यहाँ पे लिख देते हैं टू डी का होल स्क्वायर, और ये पूरा किसके बराबर था, 8 के बराबर, यहाँ पे लिख देते हैं 8। सॉल्व करते हैं इसको, ये हो जाता है फोर डी स्क्वायर के बराबर इज इक्वल टू एट। थोड़ा ऑल सॉल्व किया इसको, माइनस नाइन, नाइन पॉजिटिव है उधर जाके हो जाएगा माइनस का नाइन, तो माइनस का four d square is equal to eight minus nine, मतलब माइनस का four d square will be minus one, minus से माइनस गया, d square is equal to one by four आ रहा है, मतलब डी आपका plus minus one by two आएगा। डी की वैल्यू कितनी आ गई है, plus minus one by two के बराबर आ गई है। बाकी चीजें रफ करिए, इस वाली इक्वेशन के अंदर डी की वैल्यू पुट करिए, तो a is equal to three minus four d था, यहाँ पे डी की वैल्यू एक बार प्लस हाफ एक बार माइनस हाफ पुट करके हम ए की वैल्यू दोनों ही निकाल लेंगे। तो ए की वैल्यू, डी की वैल्यू जब मैं प्लस हाफ पुट करता हूँ, d is equal to plus half जब मैं यहाँ पे पुट कर रहा हूँ इक्वेशन के अंदर, तो हमारा जो ए का आंसर आता है वो आ जाता है a is equal to three minus four into one by two. Two से टू गया, फोर हुआ, थ्री माइनस टू इज वन, तो डी की वैल्यू हाफ पुट करने से मेरी ए की वैल्यू आ गई है वन। अब पुट करते हैं डी की वैल्यू माइनस हाफ, तो हमारा ए इज इक्वल टू हो जाता है three into minus four into minus half, that give us plus का टू। तो डी की वैल्यू माइनस हाफ पुट करने से हमारी ए की वैल्यू आ रही है प्लस का फाइव। तो दोनों ही एस सिक्सटीन अलग अलग निकलेंगे, दोनों ही जो सीरीज होगी वो डिफरेंट होगी, तो दोनों के लिए हम निकाल देते हैं एस सिक्सटीन। तो एस सिक्सटीन हो जाएगा यहाँ पे सिक्सटीन बाई टू, मतलब n by two into two a. A इस, इस केस में वन है तो मतलब two plus n minus one, sixteen minus one is fifteen into d. D हमारा है प्लस हाफ के बराबर, यहाँ पे लिख देते हैं प्लस हाफ। सॉल्व करते हैं इसको, ये हो जाता है eight, S sixteen is equal to eight into two plus fifteen by two, S sixteen is equal to eight into LCM ले लेते हैं, ये हो जाएगा four plus fifteen that give us nineteen, nineteen by two, तो यहाँ पे आ जाता है नाइनटीन बाई टू, यहाँ पे हो गया फोर, तो एस सिक्सटीन आ गया हमारा सेवेंटी सिक्स के बराबर। तो डी की वैल्यू हाफ की वजह से ए आया वन, और इन दोनों की वजह से जो एस सिक्सटीन आ गया हमारा वो आ गया सेवेंटी सिक्स के बराबर। अब निकालते हैं, जब डी की वैल्यू माइनस हाफ थी, ए की वैल्यू प्लस फाइव आई थी, इसके लिए एस सिक्सटीन निकालते हैं। S sixteen is equal to sixteen by two, two a मतलब five into two give us ten, minus का फिर plus into n minus one, n कितना है sixteen into minus one is fifteen into d, जो कि हो जाएगा माइनस हाफ के बराबर। सॉल्व करते हैं इसको, S sixteen will be is equal to eight into ten minus का फिफ्टीन बाई टू, हो जाएगा ये फाइव बाय टू के बराबर। टू से फोर एट गया, फोर बचा, एस सिक्सटीन आ गया हमारा ट्वेंटी के बराबर, एस सिक्सटीन आ गया हमारा ट्वेंटी के बराबर। तो एक एक्स सिक्सटीन आ रहा है हमारा सेवेंटी सिक्स और एक एक्स सिक्सटीन आ रहा है हमारा ट्वेंटी के बराबर। तो यहाँ पे क्वेश्चन समाप्त होता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगले क्वेश्चन से हमारा coordinate geometry स्टार्ट हो जाएगा। तो चलते हैं coordinate geometry के फॉर्मूलाज की तरफ, फॉर्मूला के बारे में डिस्कस करते हैं। तो फर्स्ट फॉर्मूला सबसे पहला आता है डिस्टेंस फॉर्मूला। इमेजिन करते हैं कि दो पॉइंट है हमारे पास में, एक है पॉइंट ए, एक है पॉइंट ए और एक है पॉइंट बी। इसके जो कोऑर्डिनेट्स है वो है x one comma y one, इसके है हमारे x two comma y two. Formula हो जाता है ए बी के बीच में लेंथ निकालने का डिस्टेंस फॉर्मूला, वो हो जाता है x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर। फर्स्ट फॉर्मूला है ये डिस्टेंस फॉर्मूला, पहली वाली एक्सरसाइज में काम आता है सेवन पॉइंट वन के अंदर। आगे चलते हैं, बात करते हैं अपन सेक्शन फॉर्मूला के फर्स्ट पार्ट के बारे में। तो हमने ले लिया वापस से एक पॉइंट ए और एक पॉइंट बी, एक पॉइंट सी जो इस लाइन को कट कर रहा है। मान लेते हैं कि वो रेशियोज में कट कर रहा है, एम इस टू एन के रेशियो में कट कर रहा है। जो ये पॉइंट बनाता है एक्स कॉमा वाई बनाता है, जो कि हमारे पास में अननोन है, वही फाइंड आउट करना है। ए वन को वापस से आप a one comma y one ले लीजिए और बी को आप x two comma y two ले लीजिए। सॉल्व करते हैं इसको अपन। X will be is equal to, x will be is equal to x one into n plus y, uh, y two, x two into x two into m। नीचे हो जाएगा m प्लस एन के बराबर। Y will be is equal to y one into n plus y two into m by m plus n के बराबर। आगे बढ़ते हैं, ये तो सेक्शन फॉर्मूला का पार्ट वन हो गया। पार्ट टू में क्या होता है कि हमारे पास में जो रेशियोज है वो अननोन है। तो अगर रेशियोज अननोन है और आपको ये सेंटर सी पॉइंट दे रखा है तो आप m को मान लीजिए k के बराबर एंड n को मान लीजिए वन के बराबर, और m की जगह आप वैल्यूज पुट कर देंगे k की और n की जगह आप वैल्यू पुट कर देंगे वन की। तो फॉर्मूला बन जाता है x is equal to, ठीक है। तो ये फॉर्मूला जब काम आएगा जब आपका जो रेशियोज है वो अननोन है, रेशियोज आर अननोन।
बात करते हैं लास्ट फॉर्मूले की, जिसको अपन मिड पॉइंट फार्मूला भी बोलते हैं। जब अपन को दे रखा है कि ये जो लाइन है वो दो इक्वल पार्ट में डिवाइडेड है, मतलब अपना m 1 के बराबर है और n भी 1 के बराबर है, तो फॉर्मूला हो जाता है x is equal to x one plus x two by two and y is equal to y one plus y two by two के बराबर। बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन में बताया गया है, पूछा गया है हमसे कि चेक करो कि ये कोलिनियर है कि नहीं। तो कोलिनियर का मतलब हो जाता है कि तीन पॉइंट ले लेते हैं हम, एक हो जाता है पॉइंट ए, एक हो जाता है पॉइंट बी और एक हो जाता है पॉइंट सी। पॉइंट ए में दे रखा है वन कॉमा फाइव, बी के लिए दे रखा है टू कॉमा थ्री एंड सी के लिए दे रखा है minus two comma minus eleven. Okay, जब इनका चेक करना होता है बेसिकली कोलिनियर है कि नहीं, वो चेक ऐसे होता है कि A C should be equal to A B plus B C. अगर इस कंडीशन सेटिस्फाई करता है मतलब वो कोलिनियर है, कंडीशन अगर सेटिस्फाई नहीं होती है इसका मतलब कोलिनियर नहीं है। तो पहले तो ए सी निकालता है डिस्टेंस फार्मूला से। डिस्टेंस फार्मूला क्या बोलता है, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे इस केस में एक्स टू क्या हो जाएगा, माइनस टू, पुट कर दीजिए यहाँ पे माइनस टू, माइनस का एक्स वन, एक्स वन है वन के बराबर, यहाँ पे पुट कर दिया आपने वन का whole square plus y two, y two इस केस में माइनस इलेवन के बराबर, आपने पुट कर दिया माइनस इलेवन, माइनस का साइन लगाया, वाई वन हो गया आपका फाइव के बराबर और इसका होल स्क्वायर, ये पूरा आ गया अंडर रूट के अंदर और ये हो गया आपका ए सी के बराबर। माइनस थ्री का स्क्वायर इज नाइन एंड सिक्सटीन का स्क्वायर हम लिख देंगे यहाँ पे is equal to A C आ रहा है। तो सॉल्व करने के बाद नाइन प्लस टू फिफ्टी सिक्स हो जाता है यहाँ पे, तो बेसिकली ए सी आ जाता है, ए सी आ जाता है आपका टू थर्टी फाइव के बराबर। ए सी आ गया आपका टू थर्टी फाइव के बराबर। अब हमें फाइंड आउट करना है ए बी। क्या फाइंड आउट करना है, ए बी। तो फॉर्मूला तो यही डिस्टेंस वाला लगेगा, पॉइंट्स डिफर करेंगे, यहाँ पे हो जाएगा ए बी। तो ए बी फाइंड आउट करते हैं, क्या हो जाएगा टू माइनस वन मतलब वन का स्क्वायर, वन का स्क्वायर प्लस वाई टू जो कि थ्री है माइनस वाई वन मतलब five, three minus five will be minus two, minus two का square will be four, four plus one will be five. तो ये आ गया हमारा ए बी जो है वो रूट फाइव के बराबर आ गया। अब फाइंड आउट करते हैं हम B C, same formula apply होगा, सेम फॉर्मूला बीसी के लिए अप्लाई, माइनस टू माइनस का टू हो जाएगा माइनस का फोर, माइनस का फोर का स्क्वायर हो जाएगा सिक्सटीन के बराबर, सिक्सटीन प्लस फिर यहाँ पे हो जाएगा माइनस इलेवन माइनस थ्री मतलब माइनस फोर्टीन, माइनस फोर्टीन का स्क्वायर हम यहाँ पे कर लेंगे। तो BC will be is equal to sixteen plus sixteen plus one ninety six और ये आ जाएगा हमारा अंडर रूट ट्वेल्व टू वन टू के बराबर। हम देखते हैं कि बीसी की वैल्यू जब हम ए बी में ऐड करते हैं तो आता है टू वन सेवन के बराबर और एसी की वैल्यू आ रही है हमारी टू थ्री फाइव के बराबर। Basically AC is not equal to A B plus B C, मतलब they are not collinear, they are not collinear, they are not collinear. चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, बताना है कि कौन से टाइप के क्वाड्रिलेटरल्स ये है, मतलब बेसिकली सबकी लेंथ निकालनी है, चेक करना है अगर सबकी लेंथ बराबर है तो फिर ये चेक करना है स्पेसिफिकली कौन से क्वाड्रिलेटरल्स है। तो देखते हैं, फर्स्ट पॉइंट ए हो गया हमारा, second point B, C and D. A की वैल्यू हमने minus one comma minus two put करी, बी की वैल्यू हमने वन कॉमा जीरो पुट करी, सी की value minus one comma two put करी एंड डी की value minus three comma zero put करते हैं हम और वैल्यूज निकालते हैं। तो सबसे पहले ए बी की बात करते हैं, फॉर्मूला लगाएंगे डिस्टेंस फार्मूला। डिस्टेंस फार्मूला बोलते हैं x two minus x one मतलब वन माइनस का माइनस वन मतलब टू, टू का square is four plus zero minus का माइनस टू मतलब टू का स्क्वायर अगेन फोर, तो four plus four give us eight, तो ये आ गया ए बी की वैल्यू रूट एट। सिमिलरली हम बी सी फाइंड आउट कर लेंगे, B C will be minus का माइनस वन का स्क्वायर, तो माइनस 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 टू का square is four again plus two minus zero का स्क्वायर विल बी फोर, तो ये वापस से आ रहा है रूट एट के बराबर। ऐसे ही हम सी डी फाइंड आउट कर लेंगे, तो सी डी फाइंड आउट करते हैं, माइनस का वन प्लस का थ्री क्या हो जाएगा, माइनस वन माइनस का माइनस थ्री मतलब प्लस का थ्री, तो ये हो जाएगा हमारा प्लस का टू का स्क्वायर मतलब फोर। सिमिलरली वापस इसमें टू माइनस जीरो तो क्या हो जाएगा फोर, अच्छा वापस से वापस से आंसर आ रहा है हमारा रूट एट के बराबर। सिमिलरली हम ए डी फाइंड आउट कर लेंगे यहाँ से, और ए डी के लिए माइनस थ्री माइनस का माइनस वन मतलब वापस से टू, टू का square will be four plus zero minus का माइनस टू माइनस टू मतलब का स्क्वायर मतलब फोर, वापस से यहाँ पे आ गया four is equal to root eight. यहाँ से हम देखते हैं कि A B, B C, C D और ए डी जो है चारों साइड्स बराबर है। अब हमें ये चेक करना है कि अगर इनके डायगोनल्स भी बराबर है कि नहीं, तो डायगोनल्स चेक करते हैं, फिर ए सी निकालते हैं। ए सी के लिए वापस सेम चीज, x two minus x one मतलब माइनस वन माइनस का माइनस वन मतलब प्लस वन, जीरो हो जाता है। यहाँ पे टू और माइनस टू मतलब टू माइनस का माइनस टू, फोर, फोर का यहाँ पे हो जाता है सिक्सटीन के बराबर। सिमिलरली हम बी डी फाइंड आउट करते हैं, बी डी निकालते हैं डिस्टेंस फॉर्मूला से, सेम काम करना है, माइनस थ्री माइनस का वन विल बी माइनस का फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, ये तो जीरो ही है वैसे भी दोनों चीजें। तो हम देखते हैं कि ए सी और बी डी भी बराबर है और सारी साइड्स भी बराबर है और डायगोनल्स भी बराबर है, मतलब डेफिनेटली ये जो है वो स्क्वायर हो चुका है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले पार्ट में ये सेम काम करना है, चेक करना है कौन सा ये क्वाड्रिलेटरल है स्पेसिफिकली। तो ए की वैल्यू आ गई यहाँ पे minus three by five, B आ गया थ्री कॉमा वन, फिर सी आ गया zero comma three and D आ गया minus one comma minus four के बराबर। A B C and D. वापस से ए बी निकालिए, निकालते ए बी, थ्री माइनस का माइनस थ्री मतलब सिक्स हो गया, सिक्स का स्क्वायर इज थर्टी सिक्स। फिर फोर माइनस वन मतलब फोर का स्क्वायर सिक्सटीन के बराबर। सॉल्व करेंगे इसको हम तो ये हो जाएगा two five four five, fifty two के बराबर आ जाता है ये। ठीक है, चलते हैं अगले पे, बी सी निकालते, बी सी फाइंड आउट करते। तो बी सी के लिए देखते हैं हम, थ्री का square will be nine plus three minus one two, two का स्क्वायर विल बी फोर, कितना आता है हमारा ये थर्टीन के बराबर। आगे चलते हैं और सी डी की बात करते हैं, तो ये हो जाता है जीरो माइनस वन का square one plus three minus four plus four हो जाएगा, मतलब सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, तो ये आता है रूट फिफ्टी। हम यहाँ से देखते हैं तीनों ही वैल्यू जो है डिफरेंट आ रही है, मतलब ये कोई स्पेसिफिक क्वाड्रिलेटरल नहीं हो सकता है। यहाँ पे हमारा क्वेश्चन समाप्त हो गया। अगले वाले टाइप की तरफ चलते हैं। अब हम अगले क्वेश्चन में बताया गया है find the points on the x axis which is equidistance from these two point. तो बोला गया है कि एक्स एक्सिस पे एक पॉइंट है जो इस वाले पॉइंट पे और इस वाले पॉइंट से इक्वल डिस्टेंस पे। तो हम बोल देते हैं कि एक्स एक्सिस पे एक पॉइंट ले लेते हैं हम कैपिटल एक्स, इसके कोऑर्डिनेट बोल देते हैं हम एक्स कॉमा जीरो, क्योंकि एक्स की बात कर रहे हैं तो वाई को क्यों इंक्लूड कर रहे हैं हम। और वो एक पॉइंट ए से टू कॉमा माइनस फाइव पे है और यहाँ से बी जो है वो माइनस टू कॉमा नाइन के बराबर है। तो बेसिकली ए एक्स जो है हमारा वो बी एक्स के बराबर है और अपन इसको सॉल्व करके एक अपनी पॉइंट को स्पेसिफिकली निकाल सकते हैं। वही डिस्टेंस फॉर्मूला लगाना, डिस्टेंस फॉर्मूला क्या बोलते हैं, under root of x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर। वैल्यूज पुट करते हैं इसके अंदर, एक्स टू है हमारा तो हम पहले ए एक्स निकालेंगे, वैल्यूज निकाल देते हैं, वैल्यूज पुट करते हैं under root of x two, x two है हमारा इस केस में x minus x minus two का होल स्क्वायर plus y two minus y one, y two है हमारा वापस से zero, zero minus five, minus का माइनस फाइव तो कितना हो जाएगा प्लस का फाइव का whole square is equal to under root of b x. B x क्या हो जाएगा हमारा वापस से x माइनस का माइनस टू मतलब x प्लस टू का होल स्क्वायर प्लस वही जीरो माइनस नाइन, तो नाइन का स्क्वायर विल बी फोर्टी नाइन। करते हैं सॉल्व इसको। अब दोनों तरफ की स्क्वायरिंग कर देते हैं हम, जिससे रूट से रूट जो है वो कैंसिल आउट हो जाए। ये हो जाएगा हमारा x माइनस टू का होल स्क्वायर प्लस का twenty five is equal to x plus two का होल स्क्वायर प्लस का फोर्टी नाइन। इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, x की वैल्यू जो अननोन है वो फाइंड आउट करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे a माइनस बी का होल स्क्वायर फॉर्मूला लगा देते, जो कि हो जाता है हमारा एक्स स्क्वायर प्लस का फोर माइनस का फोर एक्स प्लस का twenty five is equal to, वापस से यहाँ पे a प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगा देंगे, जो हो जाएगा x square plus four plus का फोर एक्स एंड प्लस का फोर्टी नाइन। एक्स स्क्वायर से x square cancel out, four से four cancel out, four x को इस तरफ ले लेता हूं मैं, तो four x plus four x will be eight x and forty nine को उधर भेज देते हैं हम, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव माइनस फोर्टी नाइन। कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव माइनस फोर्टी नाइन। लिख देते हैं इसको eight x is equal to twenty five minus का फोर्टी नाइन। सॉल्व करिए इसको, तो एट एक्स जो आ जाता है हमारा वो आ जाता है माइनस का ट्वेंटी फोर के बराबर, तो x will be minus का twenty four by eight. X की वैल्यू आ गई हमारी माइनस का थ्री, तो जो कोऑर्डिनेट आ गए हमारे वो आ गए माइनस थ्री कॉमा जीरो। कितने आ गए माइनस थ्री कॉमा जीरो। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में बोला गया है find the coordinate of the point of the trisection of in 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 this line segment. ठीक है, तो बोला गया है कि जो ये जो दो पॉइंट है, तो पॉइंट का नाम दे देते point A four comma minus one and point B जो कि है हमारा minus two comma minus three के बराबर। इसका ट्राइसेक्शन हुआ है, मतलब तीन इक्वल पार्ट में ये डिवाइड हो चुका है। तो पहला पार्ट एंड दूसरा पार्ट, तो ये पहला पार्ट रेशियो वन हो गया, तीन इक्वल रेशियो में डिवाइड हुआ है, तो one is to one is to one. यहाँ पे पॉइंट को बोल दीजिए आप सी, इस पॉइंट को बोल दीजिए आप डी, इसको बोल दीजिए आप ए कॉमा बी, और इसके लिए आप बोल दीजिए सी कॉमा डी। तो ये हो जाएगा C comma D. Find out करते हैं कौन सा फार्मूला अप्लाई होगा। सेक्शन फार्मूला, सेक्शन फार्मूला क्या बोलता है, x is equal to x two into m plus x one into n by m plus n, and y will be equal to Y two into M plus Y one into N by M plus N. तो ये फॉर्मूला आपको अप्लाई करना है। सबसे पहले अपन पॉइंट डी को निकाल लेते हैं। तो पॉइंट डी की बात कर रहे हैं हम, यहाँ पे पॉइंट डी को कैलकुलेट कर रहे हैं। यहाँ से यहाँ तक जब हम देखते हैं तो ये रेशियो हो जाता है टू के बराबर, वन प्लस वन टू हो गया, और यहाँ पे आ रहा है बचा हुआ हमारा वन। तो इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। यहाँ से हमें पता लग गया है कि m जो है वो टू के बराबर है और जो n है हमारा वो वन के बराबर है। तो फॉर्मूला आपको पता है, x की वैल्यू क्या है इस केस में, c है, तो यहाँ पे लिख दीजिए c is equal to x two. X two इस केस में क्या है हमारा, माइनस टू के बराबर है, तो हम लिखते हैं minus two into M, M क्या है इस केस में टू के बराबर है, टू लिखिए, प्लस का एक्स वन, एक्स वन क्या है फोर के बराबर है, फोर लिखिए, इंटू एन, एन क्या है इस केस में वन के बराबर है, वन लिख दीजिए, बाय क्या हो जाएगा एम प्लस एन, मतलब टू प्लस वन थ्री के बराबर। यहां से आ गया ये फोर, माइनस का फोर प्लस का फोर, जीरो हो चुका है, तो सी की वैल्यू आ रही है जीरो। तो हमारी जो सी की वैल्यू आ रही है वो जीरो आ रही है। सिमिलर केस से हम डी फाइंड आउट करते हैं, फॉर्मूला पुट करते हैं, y की जगह आ जाएगा हमारा d, d is equal to y one, y one कितना है माइनस वन के बराबर, ओ सॉरी वाई टू है ये, तो वाई टू हमारा माइनस थ्री के बराबर, माइनस थ्री इंटू एम मतलब minus three into two plus y one जो कि माइनस वन के बराबर है, minus one into one, minus one into one by two plus one three, minus six minus one by three, जो कि आ जाता है माइनस सेवन बाई थ्री। तो ये हमारा पॉइंट निकल चुका है माइनस सेवन बाई थ्री के बराबर, माइनस सेवन बाई थ्री के बराबर ये पॉइंट निकल चुका है। अब निकालना है पॉइंट सी। पॉइंट सी को निकालने के दो तरीके हैं, क्या कर सकते हैं, इस बार एन को टू ले ले, वन प्लस वन टू, और एम को वन ले ले, या फिर ए और डी को इस्तेमाल करते हुए वन इस टू वन का रेशियो है तो मिड पॉइंट फॉर्मूला निकाल के सी को निकालना बहुत आसान हो जाएगा। तो अपन मिड पॉइंट फॉर्मूला से इस्तेमाल करके इसको निकाल सकते हैं, बहुत ही आसान तरीके से हो जाएगा ये फिर। तो using mid point formula AD का मिड पॉइंट निकाल रहे हैं हम, एडी का मिड पॉइंट इज सी, और सी का ए निकालते हैं पहले, A will be equal to x one plus x two, four plus zero by two, मतलब ए आ गया हमारा टू के बराबर। बी की बात करते हैं, बी क्या हो जाएगा माइनस वन माइनस का माइनस वन माइनस का seven by three by two के बराबर। सॉल्व कर लीजिए इसको, क्या हो जाएगा माइनस थ्री मतलब minus ten by three into two, तो हमारा डी आ, बी आ जाता है माइनस फाइव बाई थ्री के बराबर। तो ए की वैल्यू आ गई है टू एंड बी आ गया हमारा माइनस फाइव बाई थ्री के बराबर। सी और डी दोनों ही निकल चुके हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बोल रहा है फाइंड द रेशियोज। अब जब भी बोले फाइंड द रेशियोज तो फॉर्मूला दिमाग में आना चाहिए कि भाई के इज टू वन का रेशियो लेना है अपन को फॉर्मूले के अंदर। तो हमारा formula will be x is equal to, formula लिख दिया है मैंने ऊपर। अब वही दो आपको लाइन दे रखी है, एक पॉइंट ए बोल रखा है और एक पॉइंट बी बोल रखा है। पॉइंट ए हमारा दे रखा है वन कॉमा माइनस फाइव के बराबर, बी दे रखा है माइनस फोर कॉमा फाइव के बराबर। इन दोनों को आपने अटैच किया। एक पॉइंट है डिवाइडेड बाय एक्स एक्सिस, तो बोला गया है कि वो एक्स एक्सिस से डिवाइड हुआ है, तो इसको मैं सी पॉइंट बोल देता हूँ। एक्स एक्सिस से सिर्फ मतलब एक्स कॉमा जीरो, वाई जो है इसका जीरो हो चुका है। अब अगर इसमें वैल्यूज पुट करें हम तो इसका एक्स की कंडीशन डाल के इसको वैल्यूज पुट करने से हमारा काम जो है बहुत बढ़ जाएगा, के हमारा निकल नहीं पाएगा। वाई वाला इक्वेशन हम काम में लेते, वाई वाली स्टैंडर्ड कंडीशन काम में लेते। वाई की जगह हमने डाला जीरो और वाई टू कितना है हमारा फाइव के बराबर है, तो हमने ले लिया फाइव, के हमारा unknown plus y one, y one कितना है हमारा माइनस फाइव के बराबर है, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं minus five by k plus one. जब के प्लस वन जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो जीरो हो जाएगा, यहाँ पे बचेगा हमारा five k minus five is equal to zero, मतलब five k is equal to five and k की वैल्यू आ जाती है वन यहाँ से। अगर के की वैल्यू वन आ रही है मतलब वन इज टू वन का रेशियो है, मतलब वन इज टू वन का रेशियो है। रेशियो निकल गया हमारा, अब कोऑर्डिनेट भी निकल जाएंगे, वैल्यूज पुट कर दीजिए इसके अंदर। तो x is equal to x two, x two कितना है minus four into one plus x one, x one की वैल्यू वन बाय टू, तो सॉल्व करते हैं इसको माइनस थ्री बाय टू, तो x की वैल्यू आ गई माइनस थ्री बाय टू, मतलब coordinates will be minus three by two comma zero. चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो बढ़ते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन बोल रहा है कि आपके पास में चार वर्टेक्स है और वो पैरेललोग्राम है बेसिकली। तो पैरेललोग्राम पहले बना लीजिए आप। तो यहाँ पे हमने ड्रॉ कर लिया हमारा parallelogram, A B C D दे दिया नाम इनका। ए पॉइंट जो है वो वन कॉमा टू के बराबर है, बी पॉइंट जो है वो फोर कॉमा वाई के बराबर है, सी पॉइंट जो है एक्स कॉमा सिक्स के बराबर है और जो डी पॉइंट है हमारा वो थ्री कॉमा फाइव के बराबर है।
अब यहाँ पे अपन को एक पैरेललोग्राम की बेसिक प्रॉपर्टी याद होनी चाहिए, पता होनी चाहिए कि इनके जो डायगोनल्स का मिड पॉइंट है वो सेम होता है, वो सेम होता है। तो बेसिकली अगर मैं एसी का मिड पॉइंट जो निकालूंगा और जो मैं बीसी बीडी का मिड पॉइंट निकालूंगा वो बराबर होगा। तो अपन डायरेक्टली बोल सकते हैं mid point, mid point of mid point of AC will be equal to mid point of mid point of mid point of BD. तो मिड पॉइंट फॉर्मूला लगा देते हैं यहाँ पे, ए और सी को यूज करते हुए मिड पॉइंट फॉर्मूला लगाते हैं पहले। तो हम बोलते हैं सिर्फ एक्स के बारे में बात करते हैं, यहाँ पे सिर्फ एक्स एक्सिस की बात करते हैं, फिर वहां पे वाई एक्सिस की बात कर लेंगे हम। तो एक्स एक्सिस के हिसाब से फॉर्मूला क्या लग जाएगा मिड पॉइंट में, एसी में, तो x one plus x two मतलब one plus x by two, और किसके बराबर हो जाएगा, mid point of BC के बराबर हो जाएगा। ये सिर्फ एक्स की बात हो रही है, वाई की बाद में बात कर लेंगे। तो इस केस में क्या हो जाएगा हमारा four plus three by two, तो four plus three by two हो गया, टू से टू कैंसिल आउट हो गया, वन वहां गया, तो x is equal to क्या हो गया, four plus three minus one के बराबर हो गया। तो x की वैल्यू जो आ जाती है हमारी सिक्स आ जाती है, तो जिससे हमारी x की वैल्यू जो है वो सिक्स आ चुकी है, तो x will be six. बात करते हैं y find out करने के लिए, सेम प्रोसेस अप्लाई होगा इस केस में भी। तो सेम प्रोसेस में क्या करेंगे अपन, वही अपन y के टर्म्स में बात करेंगे। तो AC का मिड पॉइंट निकालना है हमें, मतलब y1 plus y two, two plus six by two will be equal to BC का मिड पॉइंट, मतलब y plus five by two, y plus five by two, two से टू कैंसिल आउट हो गया, ये हो गया हमारा eight, eight minus five will be three. तो y की वैल्यू यहां से हमारी आ जाती है थ्री के बराबर। तो जितने भी अननोन है वो निकल चुके हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में बोला गया है कि आपके पास में दो पॉइंट है, ए पॉइंट बी पॉइंट। बना लीजिए, ड्रॉ कर लीजिए इसको पहले। अब इसको एक पॉइंट पी जो है वो कट कर रहा है और हमें दे रखा है AP, AP is equal to three by seven of A B. तो क्या कर दीजिए, कर दीजिए इसको ऐसे लिख दीजिए, A P by A B is equal to three by seven. तो हमें पता लग गया कि ए पी जो है वो तो थ्री के बराबर है, जो रेशियो है वो थ्री के बराबर है। बात करें पी बी की, तो पी बी बेसिकली क्या है, A P plus A P plus P B is equal to A B है, और ए बी का रेशियो हमें दे रखा है सेवन के बराबर। यहाँ पे लिख दीजिए सेवन।
पी बी हमें अननोन है, ए बी हम ए पी अपन को पता है थ्री के बराबर है, थ्री प्लस पी बी, तो पी बी का रेशियो आ जाता है यहाँ से सेवन के बराबर, सेवन माइनस थ्री के बराबर, सेवन माइनस थ्री इज फोर, तो पी बी का रेशियो निकल गया है फोर के बराबर। अब तो ये नॉर्मल क्वेश्चन जैसे सॉल्व हो जाएगा, आपको पॉइंट निकालना है पी के, जो कि आसानी से निकल जाएंगे सेक्शन फॉर्मूला से। एक्स कॉमा वाई बोलिए इसको, and our x will be equal to x two into m, मतलब थ्री इंटू टू सिक्स के बराबर, प्लस का साइन लगाया, and minus three into four मतलब x one into n minus two into four by m plus n. M हमारा थ्री, एन हमारा फोर, मतलब सेवन। सॉल्व कर लीजिए इसको, यहां से हो जाता है ये एट के बराबर, माइनस एट के बराबर, minus eight plus six will be minus two by seven. तो x की वैल्यू यहाँ पे आ गई है minus two by seven. Y को निकाल लेते, y will be y two into m, मतलब minus four into three will be minus twelve, plus का साइन लगाया, minus two into four will be minus eight by m plus n, that will be seven. Y की वैल्यू यहाँ से आ जाती है माइनस ट्वेंटी बाय सेवन के बराबर। तो x और y दोनों ही फाइंड आउट कर लिए। चलते अगले क्वेश्चन की तरफ, अगले टाइप की तरफ। अगला टाइप जो है हमारा बोल रहा है उसमें find the coordinate of a point which divide line segment joining this and this into four equal part, मतलब चार इक्वल पार्ट में ये लाइन को डिवाइड करना है अपन को। स्टार्टिंग पॉइंट है ए, ए की वैल्यू है टू कॉमा टू, एंड जो एंडिंग पॉइंट है हमारा वो है बी, जो कि हो जाएगा टू कॉमा एट। एक पूरी लाइन को चार हिस्सों में बांटने के लिए हमें तीन पॉइंट डालने पड़ेंगे इसके अंदर। एक पॉइंट को बोल दीजिए आप सी, एक पॉइंट को बोल दीजिए आप डी, और लास्ट पॉइंट को आप बोल दीजिए ई के बराबर। कोऑर्डिनेट हो जाएंगे इसके ए कॉमा बी, इसके हो जाएंगे सी कॉमा डी, और इसके आप दे दीजिए ई कॉमा एफ। चार इक्वल पार्ट में डिवाइड है, मतलब चारों के रेशियो बराबर है, तो ये हो जाएगा one is to one is to one is to one का रेशियो डिवाइडेड। अब क्या करना है, फिलहाल के लिए आप सी और डी को भूल जाइए, ई के ऊपर ध्यान दीजिए बिल्कुल। ई के ऊपर जब हम ध्यान देते हैं तो हमें ये नोटिस होता है कि ए ई जो रेशियो डिवाइड हुआ है वो थ्री के बराबर है, और बचा हुआ ई बी जो हो जाता है वो हो जाता है वन के बराबर। तो हमें एम पता लग गया थ्री के बराबर, एन पता लग गया वन के बराबर। फॉर्मूला पुट करके आप ई और एफ निकाल सकते हैं। तो फॉर्मूला होता है x is equal to x two into m x one into n by m plus n. X की वैल्यू इस केस में अपन ने ली है ई के बराबर, यहाँ पे पुट कर देते हैं ई, एक्स टू हमारा है टू के बराबर, एम हमारा है थ्री के बराबर, तो two into three will be six, plus x one है माइनस थ्री के बराबर, minus three into one will be minus two by three plus one give us four. तो ये हो जाता है हमारा फोर बाय फोर, जो कि आ जाता है वन के बराबर। तो ई की वैल्यू आ गई है हमारी वन के बराबर। बात करें एफ की, सिमिलरली ये भी निकालना है, तो y is equal to y two into m plus y one into n by m plus n हो जाता है ये हमारे। यहाँ पे y की वैल्यू हमने f ले रखी है, तो f पुट कर दीजिए आप, f will be equal to y two. तो y टू इस केस में है eight, eight into three will be twenty four plus y one into n मतलब प्लस का two by three plus one मतलब फोर। तो ये हो जाएगा twenty six by four, that will be thirteen by two. तो f की वैल्यू आ गई है थर्टीन बाय टू के बराबर। तो हमारा E और F निकल चुका है। सिमिलर कंडीशन से अपन C और D निकाल सकते हैं, तो निकालते हैं C। जब हम AD को देखते हैं तो ये हो जाता है यहाँ से two, one plus one two, और यहाँ से वन प्लस वन टू, तो दोनों ही रेशियो बराबर आ रहे हैं, टू इस टू टू का रेशियो बन रहा है इसमें, मतलब m की वैल्यू भी टू है और n की वैल्यू भी टू नजर आ रही है यहाँ से हमें। तो टू इस टू का रेशियो बन जाएगा, फॉर्मूला वही अप्लाई होगा। इस केस में x को अपन ने लिया है c के बराबर, तो हम x की जगह c पुट कर देंगे, c is equal to x two. X two कितना हो जाएगा इस केस में, two into two, x two into m मतलब फोर के बराबर हो गया, एंड एक्स वन हमारा minus two into two will be minus four by four, जो कि जीरो के बराबर आ गया। c की वैल्यू यहाँ से हमारी जीरो के बराबर आ गई है। बात करें d की, फॉर्मूला ये अप्लाई हो जाएगा, y की जगह हम d लिख देंगे, y टू हमारा एट के बराबर है, एट पुट कर देंगे, m हमारा टू के बराबर है, टू पुट कर लेंगे, y वन हमारा टू के बराबर है, टू पुट कर देते हैं, n हमारा टू के बराबर है, टू पुट कर दे, डिवाइड कर देते हैं टू से। Sixteen plus four will be twenty, twenty by two will be ten. तो d की वैल्यू निकल के हमारी टेन आ जाती है यहाँ से। अब पॉइंट सी की बात करते हैं। पॉइंट सी को निकालने के वही तीन तरीके हैं, पर सबसे अच्छा तरीका क्या है, ए डी का मिड पॉइंट है सी, तो मिड पॉइंट फॉर्मूला से काम जो है कंपैरेटिवली आसान हो जाएगा हमारे लिए। तो हम बोल देते हैं कि mid point, mid point of AD is point C. So using mid point formula, तो मिड पॉइंट फॉर्मूला क्या बोलते हैं, x मतलब a is equal to x one plus x two. इस केस में एक्स वन है हमारा माइनस टू और एक्स टू है हमारा जीरो के बराबर।
x two है हमारा जीरो के बराबर, तो minus two plus zero by two, mid point formula के हिसाब से हमारा ए आ गया माइनस वन के बराबर। बात करते हैं बी की, बी कैसे निकालेंगे? सिमिलर तरीके से y two plus y one मतलब ten plus two by two मतलब ट्वेल्व बाई टू, तो बी की वैल्यू आ गई है सिक्स के बराबर। तो पॉइंट सी आ गया हमारा minus one comma six, D आ गया हमारा zero comma ten and E point आ गया हमारा one comma thirteen by two के बराबर। ये क्वेश्चन यहाँ पे समाप्त हो गया, बड़ा ही इंपॉर्टेंट टाइप था ये। चलते अगले टाइप पे। अगला टाइप है हमारा पास में डिटरमाइन करना है अपन को रेशियो जिसमें ये पॉइंट डिवाइड हुआ है। पहला पॉइंट है हमारा two comma minus two, second point है हमारा थ्री कॉमा सेवन, और जिस लाइन ने इस पॉइंट को काटा है वो लाइन की इक्वेशन जो है वो है two x plus y minus four. हम बोल देते हैं इस पॉइंट को यहाँ पे कट किया है और ये एक्स कॉमा वाई के बराबर है। तो क्या करेंगे, के इस टू वन का रेशियो लेंगे सबसे पहले। तो के इस टू वन का रेशियो लेने के बाद में एक्स और वाई को फाइंड आउट करेंगे। अब ये लाइन इस पॉइंट से निकल रही है, इसका मतलब इस लाइन को सेटिस्फाई कराना पड़ेगा इस पॉइंट को। तो ये दोनों पॉइंट एक्स और वाई निकाल के इस लाइन में जब अपन पुट कर देंगे तो हमारा के निकल जाएगा। के निकलने से हमारा के निकलने से रेशियो फाइंड आउट हो गया, रेशियो फाइंड आउट हो गया तो एक्स और वाई भी फाइंड आउट हो जाएगा। चलो लगाते हैं। फॉर्मूला क्या हो जाता है हमारा, x is equal to x two into k मतलब three into k plus x one into one that give us two by k plus one. तो हमारा x निकल चुका है। सिमिलर कंडीशन से y निकाल लेते हैं, y will be equal to y two मतलब seven into k, y two into k plus y one into one जो कि हो जाएगा माइनस टू के बराबर, नीचे आ जाएगा k प्लस वन। अब ये दो जो पॉइंट है x और y, इस लाइन को सेटिस्फाई करने चाहिए, तो इस लाइन में x और y की वैल्यूज पुट कर देंगे तो हमारा k और वन निकल जाएगा। तो टू इंटू एक्स, x कितना है three k plus two by k plus one, plus का साइन है, प्लस का साइन लगाया, y की वैल्यू कितनी है हमारी seven k minus two by k plus one और माइनस का फोर है साथ में, इज इक्वल टू जीरो है। तो माइनस फोर हमने यहाँ पे लिखा, इज इक्वल टू जीरो यहाँ पे प्लॉट किया। सॉल्व कर लेते हैं इसको, एलसीएम लेते हैं two three k plus two, और जो एलसीएम है के प्लस वन आ चुका है, जीरो के पास मल्टीप्लाई होगा और जीरो हो जाएगा। सॉल्व करते हैं इसको, three k into two will be six k, two into two will be four, seven K minus two minus four K and minus का four is equal to zero आता है यहाँ पे, प्लस का फोर माइनस का four will be cancelled and minus का फोर के प्लस का six K will be two K, two K plus seven K will be nine K and nine K minus two is equal to zero, तो nine K is equal to two, K की वैल्यू आ गई है टू बाई नाइन। तो इन्होंने अपन से रेशियो फाइंड आउट करने को बोले थे, हाँ तो रेशियो निकल चुके हैं, टू इज टू नाइन का रेशियो आ गया। क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त हो गया। तो एपी और coordinate geometry इस पूरे वीडियो में समाप्त हो गई है। आगे वाले पार्ट्स में बाकी चैप्टर्स को भी इंक्लूड कर दिया जाएगा। प्लीज़ सब्सक्राइब करें and thank you so much.